परम पूजनीय स्वामी जी, भारत स्वाभिमान के सभी सम्माननीय भाइयों बहनों, परम पूजनीय स्वामी जी के निर्देश के अनुसार मैं आपको शिक्षा और कानून व्यवस्था के बारे में थोड़ी बात करूँगा विस्तार में। मेरी बात शुरू करने के पहले एक कहानी सुनाता हूँ आपको, सच्ची कहानी। उस कहानी में मेरी बात का पूरा निष्कर्ष है। कहानी हमारे देश के एक वैज्ञानिक की है, उनका नाम था प्रोफेसर जगदीश चंद्र बोस। आपने सुना? बहुत बड़े वैज्ञानिक हुए अपने भारत देश के। हम सभी भारतवासियों को उनके ऊपर बहुत गर्व है, गौरव है। प्रोफेसर जगदीश चंद्र बोस ने एक रिसर्च किया था, वो भी आप सब जानते हैं कि ये जो पेड़ पौधे होते हैं ना, ये भी मनुष्यों की तरह से सुख दुख के भागीदार होते हैं। पेड़ों में, पौधों में वैसा ही जीवन है जैसा मनुष्यों में होता है। पेड़ पौधे भी आपकी तरह से हँसते हैं, रोते हैं, खिलखिलाते हैं। पेड़ पौधे भी आपकी तरह से दुखी होते हैं, सुखी होते हैं। सब कुछ उनमें मनुष्यों जैसा ही होता है। बस इतना ही है कि भाषा नहीं है उनके पास, बाकी सब है। ये काम करने के लिए प्रोफेसर जगदीश चंद्र बोस ने अपने घर में एक एक्सपेरिमेंट किया था, प्रयोग किया था। उसकी कहानी है। उन्होंने क्या किया, अपने घर में गमले लाए। गमले आप समझते हैं जिसमें पौधे लगाते हैं, तो घर के दो हिस्से कर दिए उन्होंने। एक हिस्से में कुछ गमले रखे, कुछ पौधे उसमें लगाए, दूसरे हिस्से में कुछ गमले रखे, कुछ पौधे लगाए। प्रोफेसर जगदीश चंद्र बोस क्या करते थे, रोज सवेरे उठते थे और एक तरफ के जो पौधे वाले गमले हैं उनको गालियाँ देते थे। तुम नालायक हो, तुम निकम्मे हो, तुम नकारा हो, तुम बदसूरत हो, तुम्हारे अंदर कोई गुण नहीं है, तुम्हारे अंदर कोई भी अच्छी बात नहीं है। ये खूब गालियाँ देते थे पौधों के सामने। दूसरी तरफ के पौधों के सामने जाके वो उनकी इतनी बढ़ाई करते थे, तुम बहुत अच्छे हो, तुम बहुत सुंदर हो, तुम बहुत सद्गुणी हो, तुम्हारे अंदर इतनी अच्छाइयाँ हैं, तुम्हारे अंदर इतनी खूबियाँ हैं, तुम्हारा इतिहास बहुत ऊँचा है, तुम्हारा भूगोल बहुत अच्छा है। इस तरह की अच्छी अच्छी बातें करते थे। छह महीने लगातार प्रोफेसर साहब ने यह परीक्षण किया। परिणाम जानते हैं क्या हुआ? जिन पौधों को वो गालियाँ देते थे वो सब मुरझा गए, और जिन पौधों की वो प्रशंसा करते थे, बढ़ाई करते थे, वो सब खिलखिला के दोगुनी रफ्तार से बढ़ने लगे।
इस पूरी कहानी से जो मैं कहना चाहता हूँ वो ये कि जब किसी को गालियाँ दी जाती हैं और किसी को नीचा दिखाया जाता है तो वो मुरझा जाता है, और जब किसी की बढ़ाई की जाती है, प्रशंसा की जाती है, तो वो बहुत अच्छा हो जाता है। हमारे लोगों के साथ ऐसा ही हुआ। 200 से 250 साल अंग्रेजों ने हमको गालियाँ दी, तुम भारतवासी निकम्मे हो, नालायक हो, नकारा हो, तुम्हारी संस्कृति खराब है, तुम्हारी सभ्यता खराब है, तुम्हारे अंदर कोई दर्शन नहीं है, तुम्हारे पास विज्ञान नहीं है, तुम्हारे पास तकनीकी नहीं है, तुम कुछ नहीं जानते हो, तुम्हारी सभ्यता ही पूरी चौपट है। ये अंग्रेजों ने हमको 200 से 250 साल कहा। एक अंग्रेज ने कहा, फिर दूसरे ने कहा, फिर तीसरे ने कहा, फिर चौथे ने कहा, फिर पांचवें ने कहा। फिर एक अंग्रेज आया जिसका नाम था टीबी मैकॉले। उसने कहा कि एक एक अंग्रेज आता है और भारतवासियों को गाली देता है, कोई ऐसी व्यवस्था बनाओ जो परमानेंट गाली देने वाली हो। एक अंग्रेज आया, जैसे रॉबर्ट क्लाइव आया, उसने ये सब भारतवासियों को सारे बुरे बुरे जो भी बातें हो सकती हैं वो कहीं भारतवासियों को, मैं हाँ, चोर थे, डकैत थे, लुटेरे थे, लुच्चे थे, लफंगे थे, लंपट थे, सारी बुरी गालियाँ रॉबर्ट, हाँ।
भारतीय चोर थे, गाय का मांस खाते थे। अच्छा देखो, कोई भी हिंदू इस बात को मानने के लिए, कोई भी भारतीय आर्य इस बात को मानने के लिए कतई तैयार नहीं हो सकता। आज भी इस देश में हिंदू आर्य कुछ भी कहिए उनको, वो भी मांस खाते हैं, लेकिन आज तक मैंने एक भी हिंदू को गो मांस खाते नहीं देखा। तो ये कैसे हो सकता है कि पहले खाते थे लेकिन आज तक हमें अभी भी पढ़ाया जा रहा है हमारी पाठ्य पुस्तकों में, अभी भी है। जी राजीव जी।
और इसी तरह से एक सबसे बड़ी गाली जो हमको मिली, मैं सभी गालियों में सबसे खराब मानता हूँ उसको, कि हम आर्य लोग बाहर से आए और हमने भारत के द्रविड़ों के ऊपर आक्रमण और हमला करके कब्जा कर लिया और द्रविड़ों को मारते मारते दक्षिण भारत में धकेल दिया और पूरे उत्तर भारत पर आर्यों ने कब्जा कर लिया। ये सबसे बड़ी गाली है जो हमें 250 साल अंग्रेजों ने दी। अंग्रेजों के पहले यही गाली हमको फ्रांसीसी देते थे, ऐसी गालियाँ देते थे हम।
और अभी भी दी जा रही है।
और फ्रांसीसियों से पहले ये गाली हमको पुर्तगाली लोग दिया करते थे। माने पिछले 500 साल से अगर आप ध्यान से देखें, सुने, समझें तो हमको इसी तरह की गालियाँ दी गईं। अब वो गालियाँ सुनते सुनते एक अंग्रेज आता था, गालियाँ देके जाता था, दूसरा आता था, देके जाता था, तीसरा आता था, देके जाता था। एक टीबी मैकॉले नाम का अंग्रेज आया, उसके दिमाग में एक आइडिया आया, विचार आया कि ये एक एक अंग्रेज भारतवासियों को गाली देता है, कोई ऐसी व्यवस्था बनाओ जो भारतवासियों को परमानेंट गाली देने वाली हो। उस व्यवस्था को उसने कहा एजुकेशन।
उसी का नाम है शिक्षा व्यवस्था। और ये वो 1840 में देके चला गया।
इंडियन education system.
हाँ, एक कानून बनाया उसने। जब वो भारत में आया तो यहाँ जो सबसे ऊँचा अधिकारी होता था भारत में, उसको कहते थे गवर्नर जनरल। आज उसकी हैसियत है प्रधानमंत्री की। आज का जो प्रधानमंत्री है, अंग्रेजों के जमाने में वो गवर्नर जनरल होता था। तो गवर्नर जनरल की काउंसिल का वो मेंबर होके आया था और उसको बहुत अधिकार थे टीबी मैकॉले को। टीबी मैकॉले के लिए जो पत्र भेजा गया था ब्रिटिश पार्लियामेंट से भारत के गवर्नर जनरल को, उसमें एक वाक्य लिखा हुआ है कि ये व्यक्ति जो विचार व्यक्त करेगा वही नीति बन जाएगी। इतनी ऊँची अधिकार और अथॉरिटी के साथ उसको भेजा गया। तो मैकॉले ने आके जो सबसे खराब काम एक किया हमारे हिसाब से और अंग्रेजों के हिसाब से सबसे अच्छा काम, कि उसने लगातार गाली देने वाला एक तंत्र बना दिया, जिस तंत्र का नाम उसने रखा शिक्षा व्यवस्था, एजुकेशन। और इस एजुकेशन में इस तरह से विषय डाले गए कि हरेक विषय भारतवासियों को गाली देने वाला सिद्ध हो और भारतवासी लगातार ये गालियाँ सुनते सुनते मुरझा जाएँ और आत्मग्लानि की स्थिति में पहुँच जाएँ।
उनको अपने धर्म संस्कृतियों के प्रति घृणा हो जाए।
उसने जो इतिहास बताया हमारे देश में, जो इतिहास हम पढ़ते हैं, उस इतिहास को जानबूझकर राजाओं का इतिहास बताया। आप जानते हैं, हमारा पूरा इतिहास आज आप पढ़ें जो मैकॉले के द्वारा रचित है या मैकॉले एजुकेशन के द्वारा दिया हुआ है, उस इतिहास में राजाओं के बारे में ही कहानियाँ हैं, प्रजा के बारे में कहीं कुछ नहीं है।
ऋषियों के बारे में कुछ नहीं।
हमारे एक राजा से दूसरे राजा की लड़ाइयाँ हो रही हैं तो सारे इतिहास में लड़ाइयाँ ही लड़ाइयाँ हैं। आप मुझे एक बात बताओ, अगर सब एक दूसरे से लड़ते ही रहेंगे तो समाज कहाँ बचेगा? समाज तो खत्म हो जाएगा। भारत तो हजार साल पहले ही खत्म हो जाता अगर हर एक राजा दूसरे से लड़ रहा होता। अपना आज का इतिहास पढ़ें तो एक ही बात समझ में आती है, ये राजा उस पर हमला कर रहा था, वो राजा उस पर हमला कर रहा था, वो राजा ने उससे लड़ाई की, उसने इस पर चढ़ाई की, उसने उसकी पत्नी को माने दबोच लिया, उसने उसकी राज्य की सल्तनत को खींच लिया। यही सारी कहानियाँ पूरे इतिहास में हैं। ये मैकॉले का रचित इतिहास है जिससे हमको इतनी आत्मग्लानि पैदा हो जाए कि हमारे पुरखे तो लड़ने भिड़ने के अलावा कुछ करते ही नहीं थे। आप मुझे एक मोटी सी बात बताइए, अगर कोई समाज लगातार लड़ता रहे, झगड़ता रहे, वो वेदों की रचना कर सकता है?
कोई समाज हमेशा लड़ता रहे, झगड़ता रहे, हज़ारों हज़ारों वेदों की ऋचाएँ लिख सकता है। अगर कोई समाज हमेशा लड़ता रहे, झगड़ता रहे, वो उपनिषदों की रचना कर सकता है। कोई समाज अगर लड़ता रहे, झगड़ता रहे, वो नीति वाक्यों के लिए लड़ मर सकता है, सवाल ही नहीं उठता। क्योंकि इतिहास पढ़ने से तो ऐसा लगता है कि किसी राजा को लड़ाई से फुर्सत ही नहीं और किसी साम्राज्य में शांति नाम की कोई चीज़ नहीं। तो मैकोले ने इतिहास ऐसा दे दिया और उस इतिहास में प्रजा गायब है, ध्यान रखिएगा, राजा ही राजा है और राजाओं की अच्छाइयाँ गायब हैं, बुराइयाँ ही बुराइयाँ हैं। इसने उस पर हमला किया, उसने उस पर हमला किया, इसने इसको मारा, उसने उसको पीटा, उसने उसका राज्य छीन लिया, इसने उसका राज्य छीन लिया। इसी तरह का इतिहास हम पढ़ते हैं और अगर इसी तरह का इतिहास पढ़ेंगे तो कैसा दिमाग बनेगा हमारा? वैसा ही बनेगा जैसा मैकॉले चाहता था। इसी तरह से हम भारत के दूसरे शास्त्रों की बात करें, हम गणित की बात करें। मैं एक उदाहरण से कहता हूँ, मैंने बचपन में गणित पढ़ा है। अंग्रेज़ी स्कूलों में कैसा गणित पढ़ाया जाता वो आप में से भी कई जानते होंगे। मैकॉले ने कैसा गणित पढ़ाया हमको, एक छोटे से उदाहरण से समझाता हूँ। गणित में मुख्य काम किसी भी बच्चे को सिखाने का क्या होता है? जोड़ना, घटाना, गुणा करना और भाग देना। ये चार मुख्य क्रियाएँ हैं गणित में जो प्राथमिक स्तर पर हर बच्चे को सिखाई जाती है। तो हमें जोड़ना सिखाना है या घटाना सिखाना है या गुणा करना सिखाना है या भाग देना सिखाना है। तो सिखाने के लिए मैकॉले सिस्टम का सवाल कैसे लिखा जाता है वो एक सवाल बताता हूँ आप। मुझे बचपन में गणित जब सिखाया जाता था तो आपने भी सीखा होगा, तो मुझे एक सवाल आता था, डैडी ने दस रुपए दिए। अब ये अंग्रेज़ी में होता था, मैं हिंदी करके बता रहा हूँ। अब डैडी शब्द है, पिताजी नहीं है, डैडी है। डैडी का माने होता है D E A D, dead माने मरा हुआ, डैडी माने मरे हुए जैसा। ये ये उसका अंग्रेज़ी में हिंदी अर्थ है, मरे हुए जैसा। तो पिताजी नहीं है, पिताश्री नहीं है, डैडी ने दस रुपए दिए या पापा जी ने दस रुपए दिए। पापा नाम के शब्द का कोई अर्थ आज तक दुनिया में किसी को नहीं मालूम। और हम बोलते रहते हैं अपने अपने पिताजी को पापा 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 पापा। पापा का कोई अर्थ ही नहीं है किसी भी भाषा में। तो पिताजी ने दस रुपए दिए, मान लीजिए मैंने उसको संशोधित कर दिया, पिताजी ने दस रुपए दिए, उसमें से पाँच रुपए की चॉकलेट खाई, बताओ कितना बचा?
अब देखो सवाल देखो, पिताजी ने दस रुपए दिए, उसमें से पाँच रुपए की चॉकलेट खाई, बताओ कितना बचा। हम क्या सिखाना चाहते हैं? घटाना, सब्सट्रैक्शन सिखाना चाहते हैं, घटाना। उदाहरण क्या लिया? पिताजी ने दस रुपए दिए, पाँच रुपए की चॉकलेट खाई, तब कितना बचा। अब बच्चा बचपन से ये सवाल करना शुरू करेगा तो दो तीन साल के बाद वो पूछेगा, चॉकलेट किसकी खाऊं, कैडबरीज की कि नेस्ले की? आप मेरी बात पे ध्यान दीजिएगा। बार बार वो ये सवाल हल करेगा, पिताजी ने दस रुपए दिए, पाँच रुपए की चॉकलेट खाई, तो एक दिन पूछेगा चॉकलेट कैडबरीज की खाऊं कि नेस्ले की, क्योंकि टीवी में रोज विज्ञापन में वो देखता है कि चॉकलेट दो ही कंपनियाँ बेचती हैं, या तो कैडबरीज या तो नेस्ले। तो हमने बच्चे को घटाना नहीं सिखाया, हमने बच्चे को घटाना सिखाने के बहाने चॉकलेट का उपभोक्ता बनाया। अगर यही सवाल मुझे सिखाना हो, मैं भारतीय आदमी हूँ और वैदिक पद्धति में अगर ये सवाल सिखाना हो, या वैदिक पद्धति की ना भी बात करूँ, भारतीय पद्धति में ये सवाल सिखाना हो, तो माफ करेंगे इसको सिखाने के लिए मैं ऐसे सिखाऊँगा, पिताजी ने दस रुपए दिए, मैंने पाँच रुपए किसी गरीब को दान कर दिए, बताओ कितना बचा। सवाल तो एक ही है ना, घटाना ही सिखा रहे हैं हम। दस में से पाँच गए, पाँच बचा, यही हम उसको सिखा रहे हैं। लेकिन सवाल की जो भाषा है वो एक जगह पिताजी ने चॉकलेट के लिए पाँच रुपए दे दिए, दूसरी जगह पिताजी ने दान करने के लिए दस रुपए दिए। अगर हर बच्चा दो तीन साल यही सवाल करेगा करेगा करेगा, तो एक दिन पूछेगा ये दान क्या होता है, फिर पूछेगा दान क्यों देना चाहिए, फिर पूछेगा दान किसे देना चाहिए। अगर वो दान के बारे में पूछने लगेगा, दान क्या होता है, क्यों दिया जाता है, क्यों देना चाहिए, तो अपने आप वो भारतीयता में आ जाएगा। और अगर दस रुपए में से पाँच रुपए की चॉकलेट खाएगा तो हमेशा वो अंग्रेजी सभ्यता में ही जाएगा। और एक उदाहरण से, मैं बचपन में जब पढ़ता था, आप भी पढ़ते होंगे, तो हमको कहते थे ऐसे लिख के लाओ, हमको होमवर्क दिया जाता था, ऐसे लिख के लाओ। तो हमारी टीचर को क्या विषय सूझते थे ऐसे के लिए, वो कहती थी तुम पिकनिक मनाने गए उस पर ऐसे लिख के लाओ।
अब मैं पिकनिक मनाने जाऊँगा और उस पर ऐसे लिखकर लाऊँगा, माने निबंध लिखकर लाऊँगा पिकनिक के ऊपर तो सौ प्रतिशत मुझे अंग्रेज़ और यूरोपीय सभ्यता में ही जाना पड़ेगा। मुझे ये कभी नहीं कहा किसी भी टीचर ने कि तुम निबंध लिखकर लाओ, तुम माता पिता के साथ तीर्थ स्थान की यात्रा करने गए थे, बद्रीनाथ गए थे, केदारनाथ गए थे, गंगोत्री गए थे, यमुनोत्री गए थे, उसका लिख के लाओ। ये कभी भी किसी कक्षा में मुझे ना किसी ने पढ़ाया ना सिखाया। मुझे हमेशा ये सिखाया, ऐसे लिख के लाओ, पिकनिक पर गए और पिकनिक पर गए तो डबल रोटी ले गए, पाव रोटी ले गए, टमाटो केचप ले गए, तो बटर ले गए, तो ये सब यूरोपीय सभ्यता की चीज़ें ले गए और इनमें से ये हमने खाया, दूसरों को खिलाया, ये सब लिख के लाओ। तो बच्चे का दिमाग तो पूरी तरह से उपभोक्ता बनाने के लिए हमने पूरी शिक्षा तैयार की है। माफ करिएगा, आज की जो पूरी की पूरी शिक्षा व्यवस्था है ये हमको नागरिक नहीं बनाती है, कंज्यूमर बनाती है, उपभोक्ता बनाती है। वो चाहे लक्स का हो या लाइफ बॉय का हो या कैडबरीज का हो या नेस्ले का हो। और मैं ऊँची शिक्षा की भी बात कर रहा हूँ, ऊँची कक्षाओं में जो शिक्षा दी जाती है माध्यमिक स्तर तक और उसके आगे ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन तक, ये शिक्षा भी हमको कंज्यूमर बनाने के लिए ही है। बस कंज्यूमर अलग-अलग तरह का है। जब बचपन की शिक्षा है वो प्रोडक्ट का कंज्यूमर बनाने के लिए है, और हायर एजुकेशन है वो किसी यूनिवर्सिटी अमेरिका और यूरोप की उसका कंज्यूमर बनाने के लिए हमको शिक्षा दी जाती है। इंजीनियरिंग में हमारे देश के लाखों विद्यार्थियों को जो शिक्षा दी जाती है उसका अंतिम उद्देश्य एक ही है कि ये विद्यार्थी भारत छोड़कर अमेरिका चला जाए, यूरोप चला जाए, फिर वहाँ पर सेवाएँ दे, क्योंकि वहाँ एक इंजीनियर तैयार करने में उनको करोड़ों डॉलर खर्च होते हैं और यहाँ से उनको वो फोकट में मिल जाता है। तो ये पूरी की पूरी शिक्षा व्यवस्था जहां जो आज हम ढो रहे हैं हमारे कंधे पर, मैकॉले की दी हुई शिक्षा व्यवस्था, इतिहास उसी समय का पढ़ाया जा रहा है। भूगोल भी हमने नहीं बदला हमारा, भूगोल भी अंग्रेजों के जमाने का जो तय हो गया है वही भूगोल हम पढ़ते हैं। सिविक्स और इकोनॉमिक्स वही पढ़ते हैं। अर्थशास्त्र में पता है सारी की सारी थ्योरीज जो पढ़ाई जाती हैं वो सब वेस्टर्न थ्योरीज हैं। अर्थशास्त्र का आप में से कोई भी विद्यार्थी होगा जो एमए इन इकोनॉमिक्स करता हो या पीएचडी इन इकोनॉमिक्स उसने किया हो, उसको सारे सिद्धांत जो पढ़ाए जाते हैं वो पश्चिमी विचारकों के सिद्धांत हैं। एक भी हिंदुस्तानी अर्थशास्त्री विचारक का कोई सिद्धांत अर्थशास्त्र में नहीं पढ़ाया जाता। इस देश का सबसे बड़ा अर्थशास्त्री विचारक जो माना जाता है वो चाणक्य है। चाणक्य का एक भी सिद्धांत एमए इकोनॉमिक्स में नहीं है, बीए इकोनॉमिक्स में नहीं है, इंटरमीडिएट में नहीं है, हाई स्कूल में नहीं है, उसके पहले भी कहीं नहीं है।
सारे के सारे पश्चिमी अर्थशास्त्रियों के सिद्धांत। इसी तरह से एक दर्शन शास्त्र विषय पढ़ाया जाता है, फिलोसॉफी। पूरा का पूरा फिलोसॉफी भरा पड़ा है पश्चिमी विचारकों से। डेकार्टे का थ्योरी पढ़ लीजिए, लिबिनित्ज़ का थ्योरी पढ़ लीजिए, अरस्तु का थ्योरी पढ़ लीजिए, और या सुकरात का थ्योरी पढ़ लीजिए। और उनके थ्योरीज जब मैंने पढ़ने शुरू किए तो इतनी हँसी आती है कि ऐसे मूर्ख विचारकों की थ्योरीज अगर हम पढ़ते हैं तो हम मूर्ख ही पैदा होंगे, अकल वाले तो हो नहीं सकते। आपको एक छोटा उदाहरण दूँ। सुकरात का नाम आपने सुना है? The great great philosopher of western world, पूरे पश्चिमी समाज का सबसे बड़ा विचारक और दर्शन शास्त्री। और उसके बाद अरस्तु का नाम आपने सुना है? दोनों की एक मान्यता सुनना ध्यान से और फिर सिर पीटना अपना कि अगर यही महान दर्शन शास्त्री हैं वो, तो फिर हमारे सबसे खराब दर्शन शास्त्री उनसे अच्छे। दोनों स्वामी जी कहते हैं स्त्री को शरीर में आत्मा नहीं होती। ध्यान से सुनना इसको, माताएँ बहनें और ज्यादा ध्यान से सुने इसको। अरस्तु कहता है और ये देखा सॉरी सुकरात, सुकरात अरस्तु दोनों कहते हैं स्त्री को शरीर में आत्मा नहीं होती, स्त्री ऐसे होती है जैसे मेज या कुर्सी, कुर्सी और मेज को कभी भी उठाकर फेंका जा सकता है, स्त्री को भी कभी भी उठाकर फेंका जा सकता है। ये दर्शन है सुकरात का, ये दर्शन है अरस्तु का, जिस पर हमारे यहाँ बड़े-बड़े लोग पीएचडीज करते हैं। और एक जगह तो सुकरात इतनी खराब बात कहता है, स्त्री ऐसे होती है जैसे कोई कपड़ा, जब जरूरत पड़ी उतार के फेंक दिया, जब जरूरत पड़ी पहन लिया। और अरस्तु तो उससे भी एक कदम आगे जाके कहता है कि कपड़ा शरीर पर हमेशा नहीं धारण किया जा सकता, इसलिए स्त्री को भी हर समय साथ में नहीं रखा जा सकता। आप इससे भी ज्यादा सिर पीटेंगे।
कोई नहीं कोई नहीं। बहुत बहुत
ये सुकरात के विचार हैं, ये अरस्तु के विचार हैं। और अरस्तु और सुकरात ये दोनों कहते हैं, इन दोनों की मान्यताओं को आज तक पश्चिमी समाज खंडित नहीं कर पाया। लिबिनित्ज़ भी वही कहता है, डेकार्टे भी वही कहता है, और उसके बाद के सारे फिलोसोफर्स यही मानते हैं। इसलिए महिलाओं के प्रति पश्चिमी समाज में कोई आदर भाव नहीं है। महिला वस्तु की तरह है, इस्तेमाल करो और फेंको, यूज एंड थ्रो।
फिलोसफी में से आया। कोई भी जीवन दर्शन जो है ना, वो फिलोसफी से निकलता है। एक मूल बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, कोई भी सभ्यता दर्शन में से निकलती है। समाज का जैसा दर्शन होगा, सभ्यता वैसी ही बनती चली जाएगी। पश्चिमी समाज का दर्शन स्त्रियों के बारे में यह है कि स्त्री वस्तु की तरह से है, उसमें आत्मा नहीं है। आपको एक जानकारी दूँ, सन 1950 तक ब्रिटेन में, बहुत ध्यान से सुनना इस बात को, सन 1950 तक ब्रिटेन में, अमेरिका में, फ्रांस में, जर्मनी में, स्वीडन में, स्विट्जरलैंड में और डेनमार्क में, इतने देशों में सन 1950 तक किसी भी महिला को वोट देने का अधिकार नहीं था। आपको मालूम है ये बात? अमेरिका में स्त्रियों को वोट देने का अधिकार उन्नीस सौ बावन के बाद मिला और सन 1950 तक यूरोप और अमेरिका के किसी भी देश में स्त्रियों को बैंक अकाउंट खोलने का अधिकार नहीं था। बैंक अकाउंट या तो उसके पति का हो सकता है, या उसके बेटे का हो सकता है, या भाई का हो सकता है, किसी महिला का बैंक अकाउंट नहीं हो सकता। और 1950 तक पूरे यूरोप और अमेरिका में कोई स्त्री घर से अकेले बाहर नहीं जा सकती। भले बाहर जाना हो तो चार साल के पिद्दी से भाई को साथ लेना पड़ेगा, भले वो लड़की 20 साल की हो। चार साल का भाई है उसका, जो कोई सुरक्षा नहीं कर सकता, वो उसके साथ जाएगा, वो अकेली नहीं जा सकती। इतनी पाबंदियाँ महिलाओं पर लगाकर रखी हैं पश्चिमी समाज ने, इसलिए वहाँ पर वीमेन्स लिबरलाइजेशन नाम का आंदोलन चला, जो सैकड़ों साल तक चला। और उस आंदोलन की थोड़ी सी सफलता मिली कि उन्नीस सौ बावन में आके कुछ देशों ने वोट देने का अधिकार दिया, उन्नीस सौ सत्तावन में आकर कुछ देशों में स्त्रियों में बैंक अकाउंट खोलने का अधिकार मिला। और आपको मालूम है, अभी 20 साल पहले तक यूरोप में स्त्रियों की तनख्वाह और पुरुष की तनख्वाह में जमीन आसमान का अंतर था, अभी 20 साल पहले तक। कोई एक काम आप करो तो पुरुष को अगर 100 डॉलर मिलेंगे तो स्त्री को वही काम करने के 30 डॉलर ही मिलेंगे। क्यों? कहा जाएगा इसमें तो आत्मा नहीं है। और मुझे बहुत खराब लगता है ये कहते हुए कि यूरोप और अमेरिका में अभी 20 साल पहले तक तीन स्त्रियों की गवाही एक पुरुष के बराबर होती थी। तीन स्त्री जो बात कहेंगी, एक पुरुष वो कहेगा, ये बराबर माना जाता था। ये उनकी सभ्यता है, ये उनका दर्शन है। अब ये सभ्यता और ये दर्शन लेकर टीबी मैकॉले भारत आया।
ध्यान दीजिएगा, मैंने ये सब आपको भूमिका बनाने के लिए कहा, क्योंकि टीबी मैकॉले किस समाज का आदमी था, पश्चिम का आदमी था, ब्रिटेन का आदमी था। वो लिबिनित्ज़ को भगवान मानते हैं, वो डेकार्टे को भगवान मानते हैं, वो अरस्तु को भगवान मानते हैं, वो सुकरात को भगवान मानते हैं। उन्हीं देशों से आया मैकॉले तो उसकी मानसिकता भी वही थी स्त्रियों के विरोध में। और आया तो पूरी शिक्षा व्यवस्था उसने ऐसी डिज़ाइन की जो सौ प्रतिशत स्त्री विरोधी है, महिला विरोधी है, स्त्रियों को हतोत्साहित करने वाली है और स्त्रियों को अपमानित करने वाली है। हर खंड खंड पर आप देखेंगे इस पूरी शिक्षा व्यवस्था में स्त्रियों का जितना अपमान होता है, शायद कोई कल्पना नहीं कर सकता। और वही शिक्षा व्यवस्था हम ढोते हुए चले आ रहे हमारे देश का दर्शन है, हमारे देश की सभ्यता है कि स्त्री सबसे बड़ी गुरु होती है, माँ सबसे बड़ी गुरु होती है। हमारे देश का दर्शन है और सभ्यता है। <coughs> मैंने स्वामी जी एक जगह पढ़ा, भारतीय दर्शन पढ़ रहा था तो नाम भूल गया हूँ दर्शन शास्त्री का। याद आएगा तो बताऊँगा, उसने एक वाक्य लिखा, स्त्री से ज़्यादा पवित्र दुनिया में कोई नहीं होता। और उस दर्शन शास्त्री ने यहाँ तक लिखा है कि पुरुष में पवित्रता तब आती है जब वो स्त्री की कोख से जन्म लेता है, अन्यथा उसमें पवित्रता नहीं होती है। और यही बात उसने पति के लिए लिखी कि जब कोई कुंवारा लड़का शादी करता है, तब पवित्रता के थोड़े से अंश को पहचान पाता है। आपको मालूम है हमारे देश में बहुत सारे मंदिर हैं जहाँ पर यह सिद्धांत अभी भी लागू है। अगर आपके पास आपकी धर्मपत्नी नहीं है तो मंदिर में प्रवेश नहीं कर सकते आप। ऐसे भारत में मंदिर हैं और वो भारतीय दर्शन पर चलते हैं। वो कहते हैं आप पवित्र नहीं है अगर आपके साथ आपकी पत्नी नहीं है, क्योंकि कहा यह जाता है कि पत्नी ना हो तो पुरुष का दिमाग कितना लंपट होता है उसका अंदाज़ा नहीं है, अगर वो योगी नहीं है तो। योगी है तो उसका अपना कंट्रोल है इंद्रियों पर, मन पर। योगी नहीं है तो वो पता नहीं कहाँ कहाँ जाएगा, कहाँ कहाँ मुँह मारेगा, चरेगा, खाएगा, कुछ मालूम नहीं।
नहीं, एक बात एक बात सीधी सी यही है इसमें तो कि व्यक्ति जो है एक इंसान जिसको हम पुरुष कहते हैं, पुरुष कोई आसमान से तो गिरा नहीं, जितने भी पुरुष आए माँ की कोख से आए, इसलिए पुरुष में जितनी भी शक्तियाँ हैं, जितनी भी पवित्रताएँ हैं, उनका स्रोत माँ है, उनका मूल माँ है।
तो वो सब माँ की दी हुई। अब ये हमारी दर्शन है भारत की। इस दर्शन को यूरोप में कोई नहीं मानता, हम मानते हैं। तो हम जिस दर्शन को मानते हैं वैसी हमारी सभ्यता होगी और वैसी ही संस्कृति होगी। यूरोप वाले जिस दर्शन को मानते हैं वैसी उनकी सभ्यता होगी, वैसी संस्कृति होगी। तो यूरोप की सभ्यता और संस्कृति जैसी होगी वैसी ही उनकी शिक्षा भी होगी।
और जैसी हमारी सभ्यता और संस्कृति होगी, वैसी हमारी शिक्षा होगी। तो हम जब गुरुकुल की शिक्षा लेते थे, भारत की अपनी शिक्षा होती थी तो उसमें स्त्री माँ थी, स्त्री दुर्गा थी, स्त्री हमारे देश में प्रेरणा का स्रोत थी, महिला सारे के सारे काम का केंद्र बिंदु थी। ये गुरुकुलों की शिक्षा से दिखाई देता है, क्योंकि हमारे पास जो दस्तावेज़ हैं अंग्रेज़ों के जमाने के, इस देश में आधे से ज़्यादा विश्वविद्यालयों की कुलपति महिलाएँ थी, स्त्रियाँ थी, आधे से ज़्यादा। और विश्वविद्यालय स्तर के गुरुकुल थे। तो महिलाओं को हमारे यहाँ दर्जा है बहुत ऊँचे स्तर का और महिलाओं को दर्जा है यूरोप में बहुत नीचे स्तर का। तो यूरोप के लोग जब शिक्षा व्यवस्था की डिज़ाइन करेंगे तो महिला का स्तर उसमें नीचे से नीचा रहेगा और हम जब शिक्षा की डिज़ाइनिंग करेंगे तो महिला का स्तर ऊँचे से ऊँचा रहेगा। तो यूरोप की शिक्षा व्यवस्था ले लेकर हम जो ढाई सौ साल से परेशान हुए हैं और हमारा दिमाग खराब हुआ है, वो दिमाग ऐसा ही खराब हुआ है कि स्त्री को आज हमारे देश में भोग की वस्तु, उपयोग की वस्तु बनाकर इस पूरी शिक्षा व्यवस्था ने छोड़ दिया है। आज हमारे देश में स्त्रियों का वही हश्र है जो यूरोप में 50 साल पहले हुआ करता था, क्योंकि हम 200-250 साल से अंग्रेज़ी शिक्षा पढ़ रहे हैं। तो हमें करना क्या?
और उसकी उसकी पवित्रता नष्ट कर रहे हैं।
जी।
उसको पबों में लेना चाहते, ले जाना चाहते हैं, उसको जो है
शराब खानों में ले जाते हैं, डांस घरों में ले जाते हैं।
शराबी बनाना चाहते
हमारे यहाँ मॉडर्न होने के नाम पर महिलाओं को।
अभी भी अभी भी यही यही तो कर रहे हैं ना, उनको नचाते हमने स्त्री को मान लिया नाचने की चीज़। पहले नाचने वालियों को सबसे घटिया मानते थे और आज कोई नाचने वाली आ जाए तो पूरा गाँव, पूरा देश पागल हो जाता है। क्या तमाशा हो रखा
गाँव में नौटंकी आ जाए स्वामी जी तो सब काम छोड़ के इकट्ठे हो जाते हैं। कई बार मेरे साथ हुआ है, मैं व्याख्यान देने किसी गाँव में गया, नौटंकी वाले आए हुए व्याख्यान सुनने कोई नहीं आया, सब नौटंकी में बैठे। और नौटंकी में इतनी गंदी गंदी बातें महिलाओं के लिए, स्त्रियों के लिए कही जाती हैं और बोली जाती हैं कि कोई कान में रुई ठूस ले, फिर भी तकलीफ़ हो उसको।
नहीं, ये
तो हमने गड़बड़ कर दिया ढाई सौ साल। दिमाग में एक तो ढाई सौ साल सुनते रहे अपने बारे में गालियाँ, और फिर स्त्रियों के बारे में ये मान्यता जो मैकॉले की और यूरोप के दार्शनिकों की, और उसी मान्यता पर आधारित हमारी शिक्षा व्यवस्था। तो सारी शिक्षा व्यवस्था ने सबसे ज़्यादा तकलीफ़ दिया है तो हमारी महिलाओं को दिया है। मुझे सबसे ज़्यादा दुख और तकलीफ़ पता है किस बात की होती है? सबसे बड़ा दुख और तकलीफ़ मेरा क्या है कि मैंने जो पढ़ा वो मेरी माँ को नहीं मालूम।
और मेरी माँ अपने बेटे को नहीं पढ़ा सकती। आप सोचो, किसी बेटे और माँ के बीच में इतनी दूरी आ जाए कि उसका बेटा क्या पढ़ रहा है, उसकी माँ ना जानती हो और माँ बेटे को पढ़ा ना सकती हो, इससे बड़ी टूटन और खराब किसी भी समाज में क्या हो सकती है कोई चीज़। हमारे देश में ज़्यादातर माताओं का यही हाल है। उनके बच्चे बेटे या बेटी क्या पढ़ रहे हैं वो खुद नहीं पढ़ा सकती, इसलिए ट्यूटर रखना पड़ता है और ट्यूटर क्या पढ़ा के जाता है, माँ को कुछ नहीं आता है। क्यों? शिक्षा व्यवस्था से माँ पूरी तरह से गायब है, क्योंकि पूरी शिक्षा व्यवस्था की डिज़ाइन ऐसे की गई है जिसमें माँ का कोई रोल ही नहीं है। हम गुरुकुल की शिक्षा में सबसे बड़ा गुरु माँ को मानते हैं और यूरोपियन शिक्षा व्यवस्था टीबी मैकॉले की शिक्षा व्यवस्था में सबसे बड़ा गुरु मैकॉले हो गया, माँ नहीं है। और वो मैकॉले हो गया जो मानता ही नहीं है कि माँ में कोई आत्मा भी होती है, वो तो वस्तु है, यूज़ एंड थ्रो के लिए। तो ये एक छोटी सी बात मैंने थोड़ा विस्तार करके कही कि हमको हमारी शिक्षा व्यवस्था बदलनी है तो क्या क्या बदलना है? भाषा बदलनी है, वो तो स्वामी जी ने कहा, भाषा के साथ हमें कंटेंट बदलना है, टेक्स्ट बदलना है, जो माँ विरोधी है, स्त्री विरोधी है, महिला विरोधी है। इसके आगे हम चलेंगे तो विषय भी बदलने हैं हमको। आप में से मैथमेटिक्स पढ़ने वाला कोई विद्यार्थी यहाँ बैठा हो जिसने एमएससी मैथमेटिक्स किया हो, उसके लिए मैं कहना चाहता हूँ कि मैथमेटिक्स में हम इतने विषय पढ़ते हैं जो ज़िंदगी में कभी काम नहीं आते। डिफरेंशियल कैलकुलस पढ़ते हैं, इंटीग्रल कैलकुलस पढ़ते हैं, स्टैटिस्टिक्स पढ़ते हैं, स्टैटिक्स पढ़ते हैं, डायनामिक्स पढ़ते हैं, सब रद्दी और एकदम बेकार। ट्रिग्नोमेट्री पढ़ते हैं जो किसी काम की नहीं है। शायद हाँ, कब से शुरू हो गया? ट्वेल्थ से शुरू हो गया। और तकलीफ़ की स्थिति, पहले एमएससी में होता था, बीएससी में, अब ट्वेल्थ से शुरू हो गया। तो आप सोचिए कि जो विषय ज़िंदगी में कभी काम नहीं आने वाले, मैंने डायनेमिक्स पढ़ा, मैंने स्टैटिक्स पढ़ा, मैंने इंटीग्रल कैलकुलस पढ़ा, मैंने डिफरेंशियल कैलकुलस पढ़ा, आज तक मेरी ज़िंदगी में एक बार भी काम नहीं आया। तो मैं मेरे गणित के अध्यापकों को जब भी मिलता हूँ, पूछता हूँ, आपने मुझे ये सब क्यों पढ़ाया, मेरे तो काम नहीं आया।
तुलना, तुलनात्मक अध्ययन करने के लिए।
तो मेरे अध्यापक कहते हैं हमको किसी ने पढ़ाया, हमने तुमको पढ़ा दिया, तो भेड़िया धसान चल रहा है ये इस देश में।
और मैं आपको विनम्रता से और ईमानदारी से बताता हूँ, मेरी दादी ने मुझको ढैया पोना सवैया पढ़ाया था। ढैया पोना सवैया समझते? ये पुराने गाँव के लोग ही पढ़ा सकते हैं। आजकल कॉन्वेंट वालों को तो कुछ समझ में नहीं आता ढैया पोना सवैया। मेरी दादी जो कभी स्कूल नहीं गई, किसी कॉलेज में नहीं पढ़ी, एकदम हरफ निरक्षर, काला अक्षर भैंस बराबर अगर आप उसको कहना चाहें तो कह सकते हैं, उसने मुझे ढैया पोना सवैया के पहाड़े सिखाए और वो रोज मेरे ज़िंदगी में काम आते हैं, हर समय मेरी ज़िंदगी में काम आते हैं। दादी स्वर्गवासी हो गई है तो भी मेरे काम आ रहे हैं और अगले जब तक मैं ज़िंदा रहूँगा मेरे काम आएँगे।
भारतीय गणित है ना ये।
<coughs> तो मेरा कहना है कि जो चीज़ ज़िंदगी भर काम आती है वो हम क्यों नहीं पढ़ाएँ? स्त्रियों को सम्मान देने वाली बातें हमारी शिक्षा व्यवस्था में क्यों ना हो? विषय हमारे ऐसे होने चाहिए, सारे विषय एक तरफ़ से ऐसे होने चाहिए जो स्त्री को सम्मान दे सके, क्योंकि गुरु हमारी माँ ही है। तो स्त्रियों को सम्मान आ सके, ऐसा टेक्स्ट बनाना है, ऐसा सिलेबस बनाना है। हमारे देश में हम एक जिम्मेदार नागरिक बने, ना कि किसी कंपनी के उपभोक्ता। आजकल एक सर्व शिक्षा अभियान चल रहा है ना, सर्व शिक्षा अभियान का एक ही उद्देश्य है, हर व्यक्ति को एबीसीडी सिखाना। और एबीसीडी सिखाने के पीछे उद्देश्य क्या है? टीवी पर आने वाले विज्ञापन वो पढ़ सके, L for Lux, P for Pepsi, C for Coca Cola, ये बताना उसको। एबीसीडी बताने के पीछे एक ही उद्देश्य है और कोई उद्देश्य नहीं। वो कहते हैं ना साक्षरता साक्षरता साक्षरता, शिक्षा की बात नहीं करते, साक्षरता की बात करते हैं, ताकि विज्ञापनों में फर्क आप पढ़ सकें और एक अच्छी कंपनी के अच्छे उपभोक्ता बनकर अपनी जेब कटवा सकें और उस कंपनी की लूट बढ़ा सकें। तो हमें पूरी शिक्षा व्यवस्था जो कंज्यूमर बनाने के लिए मैकॉले हमारे यहाँ छोड़कर गया, इसको बदल देना है और एक जिम्मेदार भारतीय नागरिक बनाने की शिक्षा व्यवस्था हमें लानी है। इसके लिए भारत स्वाभिमान का अभियान है और यही हम करें, ये हमारी अभीष्ट शिक्षा है। धन्यवाद, आभार।
ये तो एक ही विषय हुआ आपका अभी। और इसमें इसमें वो एक हम चीज़ और भी जोड़ना चाहते हैं। अक्षर की बात कर रहे थे ना अभी, लै माने लक्स, सी माने कोका कोला, और जो है अ माने अपराध, श माने शराब, ये सारे के सारे से बाहर निकाल के, जहाँ अभी तो शिक्षा में एक ही पक्ष लिया था, शिक्षा में ही चिकित्सा है। हमें जो चिकित्सा पद्धति पढ़ाई जाती है कि एमबीबीएस डॉक्टर बनता है, पूरी दुनिया मानती है कि चिकित्सा के, चिकित्सा क्षेत्र के, चिकित्सा शास्त्र के, चिकित्सा पद्धति के जो फोर फादर हैं, मूल गुरु हैं, वो कौन है? महर्षि चरक और सुश्रुत।
चरक और सुश्रुत।
लेकिन दुर्भाग्य से हमारे देश में जो एमबीबीएस डॉक्टर बनाए जाते हैं उनको चरक, सुश्रुत, धन्वंतरी और शारंगधर का नाम तक नहीं पढ़ाया जाता, पतंजलि का नाम तक नहीं पढ़ाया जाता। ये पूरी, पूरे चिकित्सा का पूरा शास्त्र और उसका पूरा इतिहास वो भी हमें बदलना होगा। हम एलोपैथ के, आयुर्वेद के डॉक्टर अलग अलग बनाएँगे, लेकिन एलोपैथ का चिकित्सक भी पैदा होगा तो ये मानेगा कि चिकित्सा के मूल गुरु तो भारत के ऋषि मुनि थे, ऐसी बात हम पैदा करनी चाहिए। तो एक इसमें जो है ये शिक्षा के क्षेत्र में जो है अभी भाई राजीव जी ने बात कही, उसका एक थोड़ा एक थीम दिया, आपको एक चिंतन दिया, एक दिशा दी। ऐसे ही दूसरी बात जो मैं कह रहा था, कानून व्यवस्था, जो दूसरा पक्ष है। तो हमने जो ग्यारह मुद्दे आपके सामने रखे थे, स्वास्थ्य, शिक्षा, स्वदेशी, ग्रामीण स्वावलंबन, जल प्रबंधन। जल प्रबंधन की एक छोटी सी तरकीब है, मैं इसलिए बता रहा हूं इसका संबंध देश के चौरासी करोड़ लोगों की जिंदगी से है। एक जमीन में मात्र दस फीट का एक खाई खोद करके दो फीट गहरी, दस फीट, दो फीट चौड़ी, दस फीट गहरी, और पूरे जमीन का पूरे देश का पानी रोक सकते हैं जो नदियों में नब्बे से निन्यानवे प्रतिशत जो समुद्र में जा रहा है। और इस काम को मैंने कहा हमें सरकारों की भी जरूरत नहीं, हम तो देश के लोगों से चैरिटी से ही इस काम को करा सकते हैं। और इस देश के भारत को वैसा ही भारत, देश के गांव को वैसा ही समृद्ध और वैसा ही स्वावलंबी आत्मनिर्भर गांव बना सकते हैं जो कभी आजादी से पहले था। आज से 25-30 साल पहले गांव में 25-30 फीट नीचे पानी मिलता था। मैंने अपने गांव में 25 फीट नहीं 15 फीट नीचे से पानी खींच के पिया है। आज उस गांव में डेढ़ सौ फीट नीचे वाटर लेवल है और लोग भूख के कागार पर हैं। ये मैं इसलिए इस बात को कह रहा हूं, उस गांव के लोगों ने मुझसे बहुत बार कहा, बाबा तू बहुत बड़ा हो गया, हमारे गांव में पानी तो दिलवा दे। मैंने कहा मैं ऐसा प्रबंध करना चाहता हूं जिससे मेरे हर गांव को पानी मिले, खाली तुम्हारे गांव की नहीं सोचता, मैं पूरे भारत के गांव की सोचता हूं, और ऐसा काम हम करके दिखाएंगे। तो ये मैं जल प्रबंधन की बात कर रहा था। ये काम बहुत आसान है, लेकिन किसी को पड़ी नहीं है। ये हमारे भारत के कुछ जिनको हम राजनेता कहते हैं उसमें से कुछ अच्छे भी हैं, लेकिन ज्यादातर ऐसे नेता हैं जो चाहते हैं कि लोग गरीब, बेबस, लाचार बने रहें, जिससे कि उनको ज्यादा दिनों तक गुलाम बनाया जा सके, शासन किया जा सके उन पर। तो शिक्षा, स्वास्थ्य, स्वदेशी, ग्रामीण स्वावलंबन, जल प्रबंधन, स्वच्छता, भ्रष्टाचार, टैक्सों में सुधार, सामाजिक न्याय, आध्यात्मिक राष्ट्र और सौ प्रतिशत मतदान का अनिवार्य कानून। अब इसमें एक ये अलग-अलग इतने गहरे मुद्दे हैं, एक-एक बात के ऊपर चर्चा करेंगे तो घंटों लग जाएंगे, लेकिन एक विषय जो बहुत जरूरी है, सारे देश में एक बात कही जाती है, देश सबसे बड़ा नहीं होता। क्या बोला जाता है जब भी पॉलिटिकल लैंग्वेज में बोला जाता है? कानून सबसे बड़ा होता है, कानून से ऊपर कोई नहीं होता।
हा? कानून अपना काम करेगा। आप हर राजनेता को ये कहते सुनेंगे, ये कानून क्या है? कानून अंग्रेजों ने हमें लूटने के लिए, हमारा शोषण करने के लिए, हमें गुलाम बनाने के लिए, हमारे ऊपर अत्याचार करने के लिए बनाए थे। तो जो कानून हमें लूटने के लिए, हमारे ऊपर अत्याचार करने के लिए, हमें गुलाम बनाने के लिए बनाए गए थे, वही कानून आज तक हम पर क्यों लादे जा रहे हैं? इस प्रश्न का उत्तर थोड़ी सी देर में भाई राजीव जी देंगे।
मैं एक पाँच सात मिनट में कोशिश करता हूँ ये बात कहने की। आप सबको एक पुरानी घटना याद दिलाता हूँ, आप सब जानते हैं उस घटना को। हमारे देश में अंग्रेज़ों के खिलाफ सबसे बड़ा संघर्ष और सबसे पहला संघर्ष सन अठारह सौ सत्तावन में हुआ। और ये संघर्ष की पृष्ठभूमि क्या थी? जब अंग्रेज़ों ने इतनी लूटमार मचाई कि देश गरीब हो गया, कंगाल हो गया, जब अंग्रेज़ों ने इतने पुलिसिया अत्याचार किए कि हर आदमी त्राही त्राही करने लगा, जब अंग्रेज़ों ने किसानों से सारी जमीनें छीन ली, जब अंग्रेज़ों ने टैक्स लगाकर सारे स्वदेशी उद्योग खत्म कर दिए, जब अंग्रेज़ों ने भारत के लोगों को मार मार के ईसाई बनाना शुरू कर दिया, तब भारतवासियों का धैर्य चुक गया। हम भारतवासियों की एक विशेषता है, हम सोए हुए हाथी की तरह से हैं। जब तक हाथी सोता रहता है, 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 लेकिन जब वो चिंघाड़ के भागना शुरू करता है तो सबको रौंद देता है अपने नीचे। भारतवासी भी वैसे ही हैं। हम अंग्रेज़ों के अत्याचार को सौ साल सहते रहे। अंग्रेज़ों ने अत्याचार करना शुरू किया सत्रह सौ सत्तावन से, जब से उनको कलकत्ता में अपना राज्य स्थापित करने का रास्ता खुला। आप जानते हैं ना, प्लासी का युद्ध हुआ था, तो प्लासी के युद्ध के बाद जब से कलकत्ता में और बंगाल में अंग्रेज़ों की सरकार बनी, तब से अंग्रेज़ों ने अत्याचार शुरू किए। वो अत्याचार हम सौ साल तक सहन करते रहे, सौ साल तक हमने उफ नहीं किया। अंग्रेज़ों ने जो किया, हमने कभी उसके रास्ते में रुकावट बनने की कोशिश ही नहीं की। छुटपुट छुटपुट कहीं कोई विरोध होता था तो होता था। जब पानी हद से ज़्यादा गुजर गया, कहते हैं नाक तक पानी आ गया, डूबने की स्थिति आई, तब भारतवासियों ने एक साथ विद्रोह किया। और वो विद्रोह इतना बड़ा था कि अंग्रेज़ घबरा गए। अंग्रेज़ों को कभी कल्पना नहीं थी कि जो भारतवासी सौ साल से उनके अत्याचार सह रहे हैं, वो एक साथ कभी खड़े हो जाएँगे। भारतवासी खड़े हो गए। 350 से ज़्यादा स्थान ऐसे बने जहाँ क्रांति हो गई और अंग्रेज़ों की सरकार को उखाड़ कर फेंक दिया भारतवासियों ने। अंग्रेज़ों की सरकार खत्म कर दी।
एक केंद्र था सतारा, नाम सुना? पूरा अंग्रेज़ों का साम्राज्य वहाँ से उखड़ गया अठारह सौ सत्तावन में। दूसरा केंद्र था सांगली, फिर था कोल्हापुर, फिर था पूना, फिर पूरे भारत में ऐसे साढ़े तीन सौ से ज़्यादा केंद्र थे जहाँ अंग्रेज़ों की सरकार खत्म हो गई और तीन लाख पैंसठ हज़ार अंग्रेज़ उसमें मारे गए। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति शुरू हुई थी, यहीं हरिद्वार के नज़दीक में एक मेरठ नाम का स्थान है, मुश्किल से यहाँ से कितना सत्तर अस्सी किलोमीटर होगा। इस मेरठ स्थान से शुरू हुई थी क्रांति 10 मई अठारह सौ सत्तावन को, और वो फिर पूरे देश में फैल गई। आप कल्पना कर सकते हैं कि एक मेरठ शहर से क्रांति की शुरुआत हुई और साढ़े तीन सौ शहरों तक वो क्रांति फैल गई तीन महीने में। 10 मई से शुरू हुआ 10 मई से 10 जून 10 जून से 10 जुलाई 10 जुलाई से 10 अगस्त, एक सितंबर तक पूरे हिंदुस्तान में कहीं भी अंग्रेज़ों की सरकार नहीं बची, एक भी अंग्रेज़ नहीं बचा। तीन साढ़े तीन महीनों में भारतवासियों ने अंग्रेज़ों का कत्लेआम कर दिया। जब भारतवासियों के सिर पर से गुजरती है ना, तो यही भारतवासी युद्ध के मैदान में किसी रणचंडी सा कमाल दिखाते हैं, तो साधारण भारतवासियों ने तलवारों से गर्दनें काट दी अंग्रेज़ों की। हसिया होता है ना, हसिया, जिससे फ़सल काटी जाती है, उससे अंग्रेज़ों के गले काटे थे भारतवासियों ने। मेरठ में जाट किसान थे ना, ये सड़कों पर निकल आए थे और अंग्रेज़ों की छावनी के एक एक अधिकारी को हसिये से काटा था, खत्म कर दिया। पूरे हिंदुस्तान में तीन लाख पैंसठ हज़ार अंग्रेज़ मारे गए, कुछ दो चार अंग्रेज़ ज़िंदा बच गए, वो भागकर किसी तरह से लंदन पहुँच गए। और वो भागे भी कैसे? उन्होंने अपने पूरे शरीर को काला किया ताकि वो भारतवासी लगे। चेहरे को काला किया, शरीर को काला किया, किसी तरह ज़िंदा बचने के लिए, और वो किसी तरह युक्ति लगा के भाग गए। वहाँ भागकर अंग्रेज़ों की संसद में उन्होंने सारी कहानी सुनाई कि भारत में तो विद्रोह हो गया, बगावत हो गई। तो अंग्रेज़ों की संसद में सबसे बड़ा प्रश्न आया कि आगे कभी भी ऐसा कोई विद्रोह ना हो भारतवासियों में, तो इसके लिए क्या-क्या करना, दोबारा कभी भी ऐसा विद्रोह ना हो। तो कई अंग्रेज़ों ने अपने प्रधानमंत्री को कहा, जो उस समय इंग्लैंड का प्राइम मिनिस्टर था, उसको पूछा गया कि क्या-क्या करना फिर इसके लिए। तो प्राइम मिनिस्टर को एक तो ये पूछा गया कि हम तो अंग्रेज़ खत्म हो गए भारत में, तो उसने कहा चिंता मत करो, दोबारा हम फिर भारत में जाएँगे और भारत में हमारे कुछ मित्र और दोस्त हैं, उनकी मदद से भारत में फिर प्रवेश करेंगे। तो उनके मित्र और दोस्त कौन? हमारे लिए जो गद्दार, वो अंग्रेज़ों के मित्र और दोस्त। आपको मालूम है इस हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों ने कई परिवारों को राय बहादुर की पदवियाँ दे रखी थी।
ये सारे के सारे राय बहादुर देश के गद्दार साबित हुए।
सर भी देते थे।
सर की पदवी, राय बहादुर की पदवी, नाइटहुड की पदवी, ये पदवियाँ लेने वाले सारे खानदान गद्दार निकले। उन्होंने अंग्रेज़ों की भरपूर मदद की। सबसे बड़ा परिवार जिसने अंग्रेज़ों की मदद की अठारह सौ सत्तावन की बगावत के बाद पटियाला का परिवार, जो आज भी ज़िंदा है। और उसी परिवार का एक आदमी मुख्यमंत्री बनता रहता है पंजाब का। बहुत शर्म आती है मुझे पटियाला वालों को ये कहते हुए, हमारे कुछ मित्र बैठे हैं यहाँ पटियाला के। पटियाला के नवाब खानदान ने, राजा खानदान ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद क्रांतिकारियों की मदद नहीं की, अंग्रेज़ों की मदद की, और उन्होंने एक पत्र भेजा जिसकी फोटोकॉपी कभी भी मैं पूरे देश को दिखाऊँगा। उस पत्र में उन्होंने लिखा कि आप चिंता मत करिए, अंग्रेज़ों को कहा आप चिंता मत करिए, वापस भारत में आइए, मैं आपको बीस हज़ार सैनिक दूँगा और बीस करोड़ स्वर्ण मुद्राएँ दूँगा, आप फिर भारत में आकर अपना राज्य स्थापित करिए। तो पटियाला के नवाब के कहने पर अंग्रेज़ आ गए। इसी तरह जींद का एक नवाब था, हरियाणा में जींद राज्य था, वहाँ के नवाब ने अंग्रेज़ों की मदद की। फिर ग्वालियर का ये जो खानदान है, सिंधिया खानदान, इसने अंग्रेज़ों की मदद की। ऐसे भारत में एक सालार जंग खानदान है वहाँ का, हैदराबाद का, जिसको निज़ाम कहते थे हैदराबाद का, उसने मदद ऐसे 10-12 बड़े परिवार थे जिन्होंने करोड़ों स्वर्ण मुद्राएँ अंग्रेज़ों को दी और अपने सैनिक भी दिए लड़ने को। तो उनकी मदद से अंग्रेज़ों ने वापस हिंदुस्तान में प्रवेश किया और क्रांतिकारियों का कत्लेआम किया। फिर एक सितंबर अठारह सौ सत्तावन से लेकर एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन तक हिंदुस्तान के करीब करीब साढ़े सात लाख से ज़्यादा क्रांतिकारियों को अंग्रेज़ों ने कत्ल कर दिया। और कैसे कत्ल किया? एक बिठूर नाम का छोटा सा शहर है कानपुर के नज़दीक, वहाँ के दो बड़े क्रांतिकारी थे इस देश में, नाना साहब पेशवा और तात्या टोपे। ये दोनों क्रांतिकारियों के शहर के चौबीस हज़ार लोगों को गोली से मार दिया या तलवार के मौत की घाट उतार दिया अंग्रेज़ों ने। तीन महीने के छोटे बच्चे से लेकर नब्बे साल के बुज़ुर्ग तक सबको खत्म कर दिया अंग्रेज़ों ने। अपराध क्या था उनका? कोई अपराध नहीं था, बस एक ही अपराध था कि वो तात्या टोपे और नाना साहब पेशवा के शहर में रहते थे, तो अंग्रेज़ कहते थे ये सब बगावत करेंगे और क्रांतिकारी बनेंगे, इसलिए सबको कत्लेआम करो। और ये कत्लेआम अंग्रेज़ों ने भारत के पटियाला नवाब माने पटियाला राजा, जींद का राजा, ग्वालियर का सिंधिया खानदान, इनके सैनिकों की मदद से किया था। और ये सारे कत्लेआम पूरे देश में हुए। अंग्रेज़ों की सरकार फिर स्थापित हो गई। फिर अंग्रेज़ों की सरकार जब स्थापित हुई तो क्वीन विक्टोरिया ने एक ऐलान किया एक नवंबर अठारह को वो ऐलान भारत के बड़े बड़े अखबारों में छपा। उस जमाने में अंग्रेज़ी कोई अखबार निकलते थे, उनमें छपा। उस ऐलान में कहा गया कि आज के बाद भारत में कंपनी की सरकार नहीं चलेगी, कानून की सरकार चलेगी। माने एक नवंबर अठारह तक कंपनी की सरकार चलती थी। कंपनी माने ईस्ट इंडिया कंपनी। फिर कानून की सरकार चलेगी, लेकिन वो कानून कौन बनाएगा? वो कानून अंग्रेज़ों की संसद बनाएगी, ब्रिटिश पार्लियामेंट बनाएगी और उसके आधार पर यह देश चलाया जाएगा। अब ब्रिटिश पार्लियामेंट में कानून बनाने के लिए बहस क्या हुई? ब्रिटिश पार्लियामेंट में बहस ये हुई कि कानून ऐसे बनाए जाने चाहिए कि सारे भारतवासी कभी भी दोबारा से खड़े ना हो सकें और अंग्रेज़ों के खिलाफ बगावत ना कर सकें। तो सबसे पहला कानून मानते हैं क्या आया? सबसे पहला कानून। आपको हैरानी होगी जानकर। अंग्रेज़ों के खिलाफ जो बगावत हुई थी, वो सशस्त्र बगावत थी। उसमें हथियारों का इस्तेमाल हुआ था। अंग्रेज़ों ने सबसे पहला कानून बनाया कि भारत में हथियार वही रख सकेगा जिसके पास लाइसेंस होगा। लाइसेंस जिसके पास नहीं होगा, वो हथियार रखने का अधिकारी नहीं होगा। तो अंग्रेज़ों ने क्या किया? लाइसेंसिंग ऑफ़ आर्म्स एक्ट, ये पहला कानून बनाया। और इस कानून के आधार पर क्या किया गया? घर घर की तलाशियाँ ली गई। किसके घर में बंदूक है? किसके घर में हसिया है? छुरा है? चाकू है? क्या क्या हथियार है? वो सब अंग्रेज़ों ने छीन लिए, क्योंकि अंग्रेज़ों को डर था। इन्हीं हथियारों की मदद से भारतवासी दोबारा फिर बगावत कर सकते हैं। तो सबसे पहले उन्होंने लाइसेंसिंग ऑफ़ आर्म्स एक्ट बना के हथियार छीनने का कानून बनाया। और एक बार भारतवासियों के हथियार छीन गए तो भारतवासी कमज़ोर हो गए और वो कमज़ोरी इतनी भारी पड़ी कि अगले नब्बे साल तक फिर अंग्रेज़ों की गुलामी हमें सहन करनी पड़ी। ये एक कानून बनाया उन्होंने। ये कानून दुर्भाग्य से आज़ादी के बासठ साल के बाद भी अभी चल रहा है इस देश में। मालूम है? हथियार वही रख सकता है जिसके पास लाइसेंस हो सकता है और लाइसेंस देने का काम सरकार करती है। पहले काले गोरे अंग्रेज़ों की सरकार वो काम करती थी, अब काले अंग्रेज़ों की सरकार वो
लेकिन आजकल आजकल ऐसा दूसरा होता है राजीव भाई, शरीफ आदमी लाइसेंस लेकर के हथियार खरीदता है और जो
और गुंडा होता वो बिना लाइसेंस वाला।
तो अब अब उल्टा चल रहा है।
<laughs> तो एक कानून की मैंने मिसाल दी, दूसरा एक कानून अंग्रेज़ों ने बनाया, इंडियन पुलिस एक्ट।
पुलिस एक्ट बनाया वो ये कि हर भारतवासी कभी भी अंग्रेजों के खिलाफ कुछ ना करे, उसको मार कर, पीट कर, दबाकर, कुचल कर, कंट्रोल करने के लिए एक एजेंसी चाहिए। तो पुलिस नाम की एक व्यवस्था उन्होंने खड़ी की। आपको मालूम है अठारह से पहले इस देश में कोई पुलिस नहीं थी। किसी भी राजा ने पुलिस नहीं रखी, आर्मी रखी, सेना होती थी, पुलिस नहीं होती थी, क्योंकि पुलिस की ज़रूरत नहीं थी। अपने ही लोगों को मारना, पीटना, दबाना, धमकाना, ये कौन करता है? कोई राजा अपनी प्रजा को ये अत्याचार करेगा? लेकिन अंग्रेजों ने पुलिस बनाई जिसका नाम रखा इंडियन पुलिस एक्ट, और उसमें जो आधार दिया वो ये कि हर पुलिस वाले को राइट टू ऑफेंस होगा, किसी भी भारतीय नागरिक को राइट टू डिफेंस नहीं होगा। माने कोई भी अंग्रेज़ पुलिस अधिकारी किसी भी दिन गला पकड़ के आपको लाठी से मारने लगे तो आपको लाठी पकड़ने का भी अधिकार नहीं होगा, आप सिर्फ़ पिटते रहिए। और अगर उस पुलिस अधिकारी की लाठी आपने पकड़ ली अपना डिफेंस करने के लिए, तो केस आपके खिलाफ बनेगा कि अंग्रेज़ अधिकारी को ड्यूटी करने से आपने रोका। जानते हैं आप, यही राइट टू ऑफेंस वाला कानून इंडियन पुलिस एक्ट वाला आज़ादी के बासठ साल के बाद भी अभी भी चल रहा है। कोई पुलिस वाला सड़क चलते आपको रोक ले और आपके पैर में दो लठ जमा दे, आप उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। और कोई पुलिस वाला तैश में आ जाओ और निकाल के गोली मार दे तो भी आप उसको फांसी के फंदे पर नहीं चढ़ा सकते। हमारे देश में पुलिस एनकाउंटर में सैकड़ों लोग निर्दोष मारे जाते हैं और किसी पुलिस वाले को फांसी नहीं होती इस देश में। बहुत रेयर केस होते हैं जिनमें सुप्रीम कोर्ट भी आ जाए। सुप्रीम कोर्ट ने तो महाराज साहब इसको बोल दिया है कि पुलिस व्यवस्था खाकी वर्दी के सबसे बड़े गुंडे हैं जो इस देश में पल रहे हैं। अंग्रेजों के
नहीं, इसमें इसमें थोड़ा सा संशोधन करते हैं हम। <laughs> राजीव भाई, इसमें अच्छे पुलिस वाले यदि किसी अपराधी को गोली से मार देते हैं तो उनको जेल में ठोक दिया जाता है। जो किसी आतंकवादी को, किसी अपराधी को, किसी गुंडे को, कोई भैया जो मुंबई में तो क्या बोलते हैं उनको सब,
डॉन लोग, डॉन माफिया।
डॉन, डॉन को, माफिया को, वो डॉन को मारता है तो उसके ऊपर तो एक लग, लगता है, लेकिन वो हिंदुस्तानी को मारेगा तो नहीं लगेगा, तब उसको एनकाउंटर मान लिया जाएगा। तो थोड़ा सा हमारे एक बात मैं और कहना चाहता हूं, पुलिस में अच्छे भी लोग हैं राजीव भाई, <laughs> लेकिन उन अच्छों की संख्या हमें बढ़ानी है।
एक प्रतिशत से कम है अच्छों की संख्या, लेकिन वो अच्छे भी गलत कानून के नीचे रहकर मजबूर है।
तो इसलिए उसमें अभी जैसे आर्म एक्ट वाली बात थी, आज हम अपनी सुरक्षा के लिए ए के फोर्टी सेवन लेना चाहे तो हमें नहीं मिलेगी।
अपनी सुरक्षा के लिए लेना चाहे, और अपराधी सरेआम लिए घूमते हैं। इस देश में लाखों की संख्या में ए के फोर्टी सेवन है, किनके पास है? जो हमें मारने के लिए, हमें सुरक्षा के लिए हम नहीं रख सकते। तो ये थोड़ा इसमें ये नहीं कि हम इन, इस, इनका, इस कानून व्यवस्था को पूरी तरह खत्म कर देना चाहते, जंगल राज करना चाहते, इसमें संशोधन,
अंग्रेजों ने ऐसे ही एक कानून बनाया, इंडियन सिविल सर्विसेज एक्ट। हमारे यहाँ ग्राम पंचायतें होती है ना, पहले वो काम करती थी, सरपंच होता था, गाँव का प्रमुख होता था, पंचायत उसके साथ काम करती थी। जो जो काम ग्राम पंचायत करती थी, कभी जरूरत पड़े तो टैक्स लगाना, जरूरत पड़े तो उसको गाँव के विकास के लिए खर्च करना, वो सारे अधिकार छीन कर एक कलेक्टर को दे दिए गए और उस पोस्ट को डीएम कहते हैं, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट कहते हैं, कलेक्टर कहते हैं। और ये जिस कानून के तहत हुआ वो इंडियन सिविल सर्विसेज एक्ट, वो कानून वैसे का वैसा ही चल रहा है। एक डिपार्टमेंट है।
इसमें इसमें थोड़ा सा एक बात मैं बीच में टोकूँगा। इंडियन सिविल सर्विस एक्ट में एजुकेशन का पूरा का पूरा प्रबंध है, लेकिन आप एक आर्मी के अंदर ऑफिसर बनने के लिए आपको एजुकेशन सर्टिफिकेट के साथ साथ आपका करेक्टर सर्टिफिकेट लगता है। लेकिन जो है ये इंडियन सर्विस एक्ट में कैरेक्टर कहीं खत्म सा है। हमें ऐसा करना चाहिए कि एजुकेशन के साथ में कैरेक्टर वो बराबर होना चाहिए, तो हमारे अभी भी पूरी ट्रेनिंग होती है, क्योंकि मैं दोनों ही व्यवस्थाओं से काफी अच्छी तरह से परिचित हूँ। जो हमारे पुलिस और प्रशासन में जिनको तैनात किया जाता है उनके लिए ये बात सही है कि उनको अतिरिक्त प्रशिक्षण दिया जाता है, लेकिन उसमें प्रबंधकीय ज्ञान के साथ साथ में मानवीय मूल्यों का, संवेदनाओं का एक बहुत गहरा सम, समन्वय करने की आवश्यकता है। तो ये संशोधन, इसका मतलब ये ना कोई सोचे कि ये सब जो है ये बाबा जी कोई ऐसा भारत बनाना चाहते हैं जहाँ कानून, जहाँ व्यवस्था, हम उन व्यवस्थाओं को बदलना चाहते हैं जो अंग्रेजों ने हमें गुलाम बनाने के लिए जो है, अभी भाई सरकार राजीव जी कह रहे थे कि बगावत ना कर सके, सिर ना उठा सके और आजादी की मांग ना कर सके, ऐसे कानून बनाए थे। उन कानूनों को बदलना चाहते हैं और इस देश का हर आदमी आत्मसम्मान के साथ जी सके ऐसी व्यवस्था बनाना चाहते हैं।
तो ऐसे मैंने आपको दो तीन उदाहरण दिए, एक उदाहरण देके खत्म करूँगा। अंग्रेजों ने एक कानून बनाया, पीडब्ल्यूडी का नाम सुना, पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट, इसका कानून बनाया। स्वामी जी जल की बात कर रहे थे, मैं उसी जल की बात कहने जा रहा हूँ। अठारह सौ सत्तावन के पहले हमारे देश का जो जल प्रबंधन था वो ग्राम पंचायत के हाथ में था। तालाब होते थे, कुआँ होते थे, बावड़ी होती थी और कोई राजाओं ने नहरें भी निकाली थी। आपको मालूम है सबसे ज्यादा नहरें इस देश में महाराजा रणजीत सिंह ने बनवाई।
सबसे ज़्यादा नहर। अंग्रेज़ों से भी ज़्यादा नहरें इस देश में महाराजा रणजीत सिंह की बनाई हुई हैं। उनको ये जल प्रबंधन का सबसे बड़ा ज्ञान था इस देश में। तो बहुत सारे राजा नहर भी बनवाते थे और ग्राम पंचायतें उनकी देखरेख किया करती थी, तालाब की, कुएँ की, बावड़ी की आदि आदि। ये सब अधिकार ग्राम पंचायत के अधीन था। जब तक ग्राम पंचायतें जल प्रबंधन का अधिकार रखती थी, इस देश के सारे तालाब लबालब भरे रहते थे पानी से। कभी पानी की कमी नहीं हुई इस देश में। और पानी ऐसा रहा कि 10 फीट पर खोदो तो पानी मिल जाए, क्योंकि तालाब जब लबालब भरे रहेंगे तो कुओं का जल स्तर बना रहेगा, बावड़ी का जल स्तर बना रहेगा।
हमने ही देखा ये तो मैं वही बता रहा था।
बारिश तो अच्छी होती थी उस समय, आज भी। तो सारे तालाब, कुएँ, बावड़ी, सारी व्यवस्था ग्राम पंचायत के अधीन थी तो पंचायतें उनका रख रखाव करती थी, अच्छे से चलता था। अंग्रेज़ों ने ये सारा पंचायतों से छीन कर एक डिपार्टमेंट बना दिया, पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट पीडब्ल्यूडी, और उनके हाथ में सब दे दिया। जब से ये हमारा जल प्रबंधन पीडब्ल्यूडी के हाथ में आया, सब सत्यानाश हो गया। तालाब सूख गए, बावड़ियाँ सूख गई, कुएँ सूख गए, क्योंकि पीडब्ल्यूडी वालों को क्या लेना देना किसी गाँव के तालाब में जल भरा है या नहीं भरा है। उनको अपनी तनख्वाह और उनका टीए, उनका डीए, उनका एचआरए इतने से ही लेना देना है, बाकी से क्या लेना देना, क्योंकि वो तो उस गाँव में रहते नहीं। जो उस गाँव में रहता है उसको दर्द होगा कि मेरा तालाब भरा हुआ है या खाली है। किसी दूसरे शहर का आदमी पीडब्ल्यूडी वाला जाता उसको क्या लेना देना। तो अंग्रेज़ों ने ये एक एक चीज़ें छीन कर जो दे दिया अधिकारियों के हाथ में, उनके कारण सारा जल प्रबंधन इतना खराब हुआ है कि भारत में चेरापूंजी, जहाँ डेढ़ सौ इंच बारिश होती है, वहाँ पीने का पानी साल में तीन से चार महीने मिलता नहीं है। एक बाल्टी दस रुपए का खरीदना पड़ता है। चेरापूंजी, जहाँ डेढ़ सौ इंच बारिश होती है साल में, वहाँ पीने के पानी की समस्या हो गई है। गंगा नदी जो कभी हमेशा तीन सौ पैंसठ दिन साल में भरी बहती थी, आज उस गंगा नदी में इतना इतना पानी रह गया है, आप इधर से उधर जाके पार कर सकते हैं। सारी नदियाँ सूख गई हैं, तालाब सूख गए हैं, कुएँ तो खत्म हो गए हैं, बावड़ियाँ तो अब कहीं दिखाई नहीं देती हैं, दिखाई देती हैं तो खंडहर जैसी हो गई हैं, क्योंकि पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट्स किसी की कोई साथ समार नहीं करने जा रहा। अकेले दिल्ली शहर में अठारह सौ सत्तावन से पहले 70 तालाब थे दिल्ली में, आज दिल्ली में दो तीन तालाब रह गए हैं बस। ये पीडब्ल्यूडी ने हमारे देश में कर दिया। तो अंग्रेज़ों ने क्या किया कि गाँव के लोगों के हाथ की सारी व्यवस्थाएँ छीनकर अपने हाथ में ले लिया और उनको बेदरकार छोड़ दिया। मैंने अंग्रेज़ों की सरकार के 250 साल पर एक वो एनालिसिस किया है, लगभग 200 साल अंग्रेज़ों की सरकार रही, तो 200 साल में अंग्रेज़ों के सारे खर्चे, जो सरकार के खर्चे हैं, इसमें मालूम है सबसे कम खर्चा है वो जल प्रबंधन का है।
200 साल अंग्रेजों ने राज किया। हर साल वो बजट बनाते थे और बजट इस देश के सामने, माने अंग्रेजों की सरकार के सामने प्रस्तुत होता था। तो आपको कल्पना एक बताता हूँ, अगर 100 करोड़ रुपए का बजट होता था तो पानी का खर्चा कभी भी एक लाख रुपए से ज़्यादा उन्होंने नहीं किया। 100 करोड़ के बजट में अगर निकालेंगे तो दशमलव ज़ीरो ज़ीरो एक परसेंट निकलेगा। इतना कम, माने कुल खर्चे का दशमलव ज़ीरो एक प्रतिशत, दशमलव ज़ीरो ज़ीरो एक प्रतिशत, पानी का खर्चा सबसे कम, क्योंकि अंग्रेज़ चाहते थे कि ये देश प्यासा मरे और इस देश के किसान फ़सल ना कर सकें, ताकि उनकी समृद्धि ना बढ़े, ताकि वो अंग्रेज़ों के खिलाफ बगावत करने वाले जवान पैदा ना कर सकें। ये सारी साजिश के तहत हुआ। तो किसानों को पूरी तरह से बर्बाद करना है तो पानी उनका छीन लो, किसान सब बर्बाद हो जाएँगे, खेती करेंगे कैसे? तो पानी तो अंग्रेज़ों ने छीना है। और आपको मैं एक जगह का कभी एक दस्तावेज़ दिखाऊँगा, मौका मिला। उड़ीसा का मेरे पास एक दस्तावेज़ है सन 1870 के आसपास का, जिसमें एक अंग्रेज़ कलेक्टर ने नियम बना दिया कि जो नहर होती है ना, नहर में पानी तो छोड़ने का अधिकार सरकार के हाथ में है ना, कब पानी छोड़ना कब नहीं छोड़ना। तो 1870 में गंजाम ज़िले के कलेक्टर ने एक नोटिफिकेशन जारी किया कि पानी नहर में उन दिनों में छोड़ा जाए जब खेत में फ़सल ना हो। जब फ़सल खेत में खड़ी हो, पानी नहीं छोड़ा जाए नहर में। ये आदेश जारी किया गंजाम के कलेक्टर ने। और उस जमाने का गंजाम जिला आज के उड़ीसा के 16 जिलों के बराबर है। ये एक जगह का मेरे पास दस्तावेज़ है, अगर ढूंढूँगा तो ऐसे सैकड़ों दस्तावेज़ और मिल जाएँगे कभी। हमें अभी ढूँढने हैं, बहुत सारे दस्तावेज़ हमारे हाथ में नहीं है, लेकिन एक ज़िले का मेरे पास है। हो सकता है संपूर्ण भारत देश के सभी जिलों में ऐसे ही कलेक्टरों के आदेश जारी हुए हों कि जब किसानों की फ़सल खड़ी हो तो नहर में पानी नहीं छोड़ा जाए, और जब फ़सल नहीं है तब पानी छोड़ा जाए। इस तरह के कानून बना के अंग्रेज़ों ने बर्बाद किया है इस देश को। और दुर्भाग्य से ये सब कानूनों की संख्या है चौंतीस हज़ार सात सौ पैंतीस। चौंतीस हज़ार सात सौ पैंतीस कानून उन्होंने बनाए थे इस देश को खत्म करने के लिए पूरी तरह से। अब वही कानून आज़ादी के चौसठ बासठ साल के बाद भी चल रहे हैं, उनमें थोड़ा थोड़ा संशोधन हुआ है। आईपीसी बनाया, इंडियन पीनल कोड, सीआरपीसी बनाया, सीपीसी बनाया, civil procedure code, criminal procedure code, land acquisition act बनाया उन्होंने, इंडियन फॉरेस्ट एक्ट बनाया। इंटरेस्टिंग बात बताता हूं आपको, एक कानून बनाया इंडियन फॉरेस्ट एक्ट 1872 में, भारतीय वन संरक्षण अधिनियम, फिर इंडियन फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट बनाया। एक बार एक मामला आया अंग्रेज़ों की अदालत में, ये मैं दस्तावेज़ के आधार पर कह रहा हूं, जबलपुर के कोर्ट में एक अंग्रेज़ी सरकार के सामने मुकदमा आया था। एक बूढ़ी महिला वो अपना चूल्हा जलाने के लिए जंगल से कुछ लकड़ी लाई और उसने लकड़ी लगा के अपनी रोटी बनाई। एक पुलिस ऑफिसर ने उसको पकड़ लिया कि तुमने जंगल से लकड़ी लाई, ये कानून के विरोध में है। जंगल से लकड़ी चुनाना कानूनन अपराध है, उसमें जेल हो जाती है। तो उस महिला को पकड़कर जेल में ले गए। उसके ऊपर मुकदमा शुरू हुआ। तो मुकदमे में जज ने उससे पूछा कि तुम्हारा कोई वकील है? उस महिला ने कहा, मेरे पास खाने को रोटी नहीं है, वकील कहाँ से लाऊँगी? मैं ही मेरी वकील हूँ। तो न्यायाधीश ने पूछा, तुमको कुछ कहना है? तो उस महिला ने क्या कहा था वो मैं आपको वैसे का वैसा ही सुनाता हूँ। अंग्रेज़ों के दस्तावेज़ के आधार पर ये सारी बात कर रहा हूँ। महिला कहती है कि अगर मैं अपने चूल्हे में लकड़ी जलाने के लिए जंगल से ना लाऊं तो अपनी रोटी बनाने के लिए दोनों हाथ जलाऊं क्या? और उस महिला ने हमारी आँखें खोली, माने हमारे जैसे लोगों की। वो महिला कहती है कि ठेकेदार करोड़ों टन लकड़ी काट कर ले जाता है, उसको खुली छूट है, और मैं रोटी बनाने के लिए अगर दो लकड़ी ले आई तो मुझे पुलिस की सजा है। ये कौन सा कानून अंग्रेज़ों ने बनाया है? दुर्भाग्य से ये कानून अंग्रेज़ों के जाने के बासठ साल के बाद भी चल रहा है। साधारण गाँव के गरीब लोग जंगल में अगर लकड़ियाँ उठा लाएँ तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के लोग उनको जितना अत्याचार करते हैं, आप सोच नहीं सकते। और इसी देश में ठेकेदारों को
सैकड़ों किलोमीटर जंगल कट गए, सैकड़ों किलोमीटर।
सैकड़ों किलोमीटर के जंगल काट दिए ठेकेदारों ने, सरकार के कान पर जू नहीं रेंगती। चलते चलते एक छोटी सी बात कहता हूँ।
इंडियन एविडेंस एक्ट के बारे में बोलना जरा।
हाँ। इसमें एक छोटी सी बात कहता हूँ, हिंदुस्तान में मालूम है सबसे ज़्यादा लकड़ी किसके लिए कटती है? सरकार के लिए, सबसे ज़्यादा लकड़ी सरकार के लिए कटती है। और आपको एक दूसरी जानकारी मालूम है?
ना क्या सरकार को फूकने के लिए कटती है क्या?
सर, है? सुनिए महाराज जी, मैंने बड़ा खोजा इस पर कि सरकार करती क्या है लकड़ी का। सबसे ज़्यादा लकड़ी सरकार के लिए कटती है इस देश में। सारे ठेकेदार जो लकड़ी काटते हैं वो सरकार के लिए काटते हैं और सरकार के आदेश पर काटते हैं। सरकार वो लकड़ी नीलामी में देती है सिगरेट बनाने वाली कंपनियों को। और इस हिंदुस्तान में हर साल 20 अरब सिगरेट का उत्पादन होता है और 500 सिगरेट बनाने में पूरा एक पेड़ कट जाता है। सिगरेट है ना, उसके ऊपर कागज़ लपेटा हुआ होता है, वो कागज़ सबसे बेहतरीन लकड़ी से ही बनता है, क्योंकि सिगरेट का कागज़ बहुत संवेदनशील होता है, जरा सा सुलगाओ तो जल जाए। सिगरेट के ऊपर जो कागज़ लपेटा जाता है उसके लिए, फिर सिगरेट को पैकेट में बंद करने के लिए जो कागज़ खर्च होता है उसके लिए मैंने एवरेज निकाला 500 सिगरेट अगर पैकेट में बंद हो गई बनकर तो एक भरा पूरा पेड़ कट जाता है इस देश में। करोड़ों पेड़ हर साल इस देश में कटते हैं सिगरेट बनाने के लिए।
और वो सिगरेट बनकर जो धुआँ निकलता है, उस धुएँ से जो फेफड़े गलते हैं और उससे जो कैंसर होता है और उससे जो मौतें होती हैं और उन मौतों पे देश का जो नुकसान होता है, वो एक अलग हिसाब है। और फिर यही सरकार कितनी बेईमान और हरामखोर है कि सिगरेट के खिलाफ विज्ञापन नहीं आना चाहिए टीवी में, उसके लिए नाटक भी करती है। सिगरेट के खिलाफ सिनेमा में कोई सीन नहीं होना चाहिए, उसके लिए भी नौटंकी यही सरकार करती है। और मद्य निषेध विभाग भी इसी सरकार का है और सिगरेट के खिलाफ विज्ञापन करने का विभाग भी। क्या हरामखोरी इस देश में लोकतंत्र के नाम पर चल रही है, ये आप जरा सोचिए, समझिए।
वो शराब शराब वाला शराब वाला कब से वैध कानून? पहले शराब बेना बेचना हमारे यहाँ पर बहुत घृणित काम माना जाता था। शराब बनाना और शराब बेचना हमारे यहाँ पर घृणित माना जाता था।
ये अठारह
पिछले दिनों मैंने एक बात उठाई कि भाई जो शराब बेचने वाले लोग हैं, वो व्यापारी जो है वो अत्याचारी हैं, वो माफिया हैं और वो मौत के सौदागर हैं। तो कुछ लोगों ने इस पर टिप्पणियाँ भी की कि बोले बाबा जी वो तो कानून के दायरे में काम कर रहे हैं। पहले शराब बनाना और बेचना दोनों घृणित माने जाते थे, गैर कानूनन माने जाते थे। भारत की रा, राजनीतिक व्यवस्था करोड़ों वर्षों पुरानी है, उसमें कभी भी शराब को वैधता नहीं थी, माने उसको गैर कानूनन माना जाता था शराब बनाना और उसकी बिक्री करना। तो वो शराब वाला कानून कब बना था जी?
1840 से आया स्वामी जी, जिसका नाम है सेंट्रल एक्साइज एक्ट। ये पहले सेंट्रल एक्साइज और सॉल्ट टैक्स एक्ट होता था, जिसमें शराब और ये नमक दोनों आते थे। तो 1840 से शुरू हुआ ये इस देश में।
ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि 1840 से पहले भारत में शराब बनाना और बेचना दोनों घृणित काम माने जाते थे, दंडनीय अपराध माने जाते थे। आज शराब बेचने वालों को, शराब बनाने वालों को पुरस्कृत किया जाता है और कानूनन उसको वैध माना जाता है। इसलिए मतलब अभी बीच में दो चार बात और कहनी है हमको। एक बात हम कहना चाहते हैं कि लोग कहते हैं कि कानून से बड़ा कोई नहीं होता, कानून अपना काम करेगा, चाहे देश बर्बाद हो जाए, तबाह हो जाए, माँ बहन बेटियों के साथ बलात्कार हो, अत्याचार हो, देश का यौवन बर्बाद हो जाए, देश का बचपन नशों में बर्बाद हो जाए, उनके लिए कानून अपना काम करेगा। कानून कहता है शराब बनाओ, कानून कहता है तमाकू खूब उगाओ, खूब बच्चों को, बूढ़ों को, बीमारों को, बहनों को, बेटियों को, सबको खिलाओ। हम कहते हैं कि कानून सबसे बड़ा नहीं होता,
देश सबसे बड़ा होता।
देश सबसे बड़ा होता है, और जो कानून देश के खिलाफ है उनको बदल देना चाहिए। तो ये ये एक दर्शन है। हम कहते हैं कानून सबसे बड़ा नहीं, देश सबसे बड़ा होता है। देश अपना काम करेगा और देश से बड़ा कोई नहीं होता है।
ये ये अंतर है, ये है कानून व्यवस्था में। और अभी उसमें थोड़ा एक दो बातें और हम जोड़ देना चाह रहे हैं। ये इंडियन एविडेंस एक्ट, जिसके कारण से देश के तीन से चार करोड़ लोगों को न्याय नहीं मिल रहा और करीब दस करोड़ लोग न्यायालयों के चक्कर काट रहे हैं। आप सोच सकते हो कितना ये, मैंने एक बार दैनिक भास्कर में पूरा का पूरा इसके ऊपर पूरा फ्रंट पेज आधा भरा हुआ था और उसकी पूरी स्टडी मैंने की, आज से तीन साल पहले की बात है। तो करीब दस करोड़ लोग न्यायालयों के चक्कर काट रहे हैं। साढ़े तीन से चार करोड़ लोग तो उसके अंदर सीधे जुड़े हुए हैं, फिर उनके गवाह और उसके वकील, कुल मिलाकर के हर परिवार का एक सदस्य औसतन। ये ये हालात क्यों है इसका थोड़ा सा बताते हैं आपको कि लोग कहते हैं ना बाबा कानून में क्या बदलने की जरूरत है, कानून तो अपना काम कर रहा है, कानून तो सबसे बड़ा होता है, कानून को बदलने की बात करोगे तो आपको भी जेल में डाल देंगे।
ये इंडियन एविडेंस एक्ट बना 1890 में और 1890 में अंग्रेजों ने ही बनाया इसको। अंग्रेजों के सामने ये बड़ा प्रश्न था कि भारत की न्याय व्यवस्था को कैसे खत्म किया जाए। तो भारत की न्याय व्यवस्था क्या थी और अंग्रेजों ने उसको कैसे खत्म किया? भारत की न्याय व्यवस्था के बारे में एक ही छोटी कहानी सुनाता हूँ। हमारी न्याय व्यवस्था कैसी होती थी? एक राजा का नाम आपने सुना? विक्रमादित्य, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य। बहुत न्यायप्रिय राजा। हमारे देश के किसी भी राजा की कहानी आप पढ़ना तो पहला ही वाक्य मिलेगा, वो न्यायप्रिय था, प्रजावत्सल था। हर राजा इस देश में न्यायप्रिय हुआ, माने न्याय देने का काम इस देश में राजा करता रहा। तो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के राज्य में दो महिलाएँ आई एक बार, एक मुकदमा आया, दो महिलाएँ थी, एक बेटा था। एक माँ कहती थी मेरा बेटा है, दूसरी माँ कहती थी मेरा बेटा है। राजा के सामने मुकदमा पेश हुआ तो राजा ने उसका न्याय करने के लिए कहा कि तलवार लाओ और आधा आधा काट दो, आधा एक माँ को दे दो, आधा दूसरी माँ को दे दो। तो जैसे ही तलवार आई और बच्चे को काटने के लिए तलवार उठाई गई तो तुरंत असली माँ चिल्लाने लगी, नहीं नहीं, इसको काटो मत, लगे तो पूरा का पूरा दूसरी माँ को दे दो। राजा समझ गया असली माँ यही है जो अपने बच्चे को अपनी आँखों के सामने कटता हुआ नहीं देख सकती। तो नकली माँ से बेटा छीनकर असली माँ को दे दिया। दो मिनट में पूरे मुकदमे का फैसला हो गया। ये थी भारत की न्याय व्यवस्था, जिसमें न्याय मिलता था और तत्काल मिलता था, इमीडिएट। अब अंग्रेजी न्याय व्यवस्था में जरा इस मुकदमे का अध्ययन किया जाए। अंग्रेजों का इस देश में एक चलता है इंडियन एविडेंस एक्ट।
साक्ष्य अधिनियम जिसको कहते हैं। फिर एक चलता है इंडियन पीनल कोड, दंड संहिता जिसको कहते हैं। तो आईपीसी और इंडियन साक्ष्य अधिनियम माने भारतीय साक्ष्य अधिनियम के आधार पर यही मुकदमा किसी भी अदालत में आ जाए तो मैं विनम्रता पूर्वक कहता हूँ कि 20 साल तक ये मुकदमा चलेगा, तय नहीं हो पाएगा कौन असली माँ है, कौन नकली माँ है। हो सकता है दोनों माताएँ मर जाएँ और बेटा भी बड़ा जवान होके स्वर्गवासी हो जाए, लेकिन मुकदमा चलता ही रहे, चलता ही रहे, चलता ही रहे। ये है अंग्रेज़ों की न्याय व्यवस्था।
साक्ष्य के साथ में सत्य नहीं जुड़ा हुआ।
हाँ, अब इसमें
हम सा, साक्ष्यों के साथ सत्य को जोड़ना चाहते हैं, संशोधन वाली जो बात है,
अब इसमें सबसे बड़ी मुश्किल क्या है कि सबूत आधारित आप सब काम करना चाहते हैं। गवाह और सबूत, ये दोनों ही बदले जा सकते हैं। गवाह भी बदला जा सकता है और सबूत तो इतने आसानी से मिटाए जाते हैं और नए बनाए जाते हैं कि आप कल्पना नहीं कर सकते। इसी कारण से चूँकि गवाह बदल जाते हैं, गवाह पता है कैसे बदलते हैं? पुलिस उनका एक बयान लेती है और अदालत में जैसे ही वो गवाह खड़ा होता है तुरंत मुकरता है और कहता है कि पुलिस ने ये मेरे ऊपर अत्याचार करके लिखवा लिया। ठीक है? अब जैसे ही ये वो कहेगा तो मुकदमा जो 20 मिनट में फैसला होना चाहिए वो 10 साल तक ऐसे ही लटकता रहेगा, क्योंकि हर गवाह यही कहेगा कि पुलिस ने मेरे से ज़बरदस्ती लिखवा लिया, मुझे मारा, मुझे पीटा, मेरे ऊपर दबाव डाला, मैं क्या करूँ, मैंने मजबूरी में लिख दिया। अदालत में जाकर हर गवाह ये बदलता है और इसी कारण अंग्रेज़ी न्याय व्यवस्था में कन्विक्शन रेट पाँच परसेंट है। कन्विक्शन रेट समझते हैं? सौ लोगों के ऊपर अगर मुकदमा किया जाए तो सिर्फ़ पाँच को ही सजा होती है, पंचानवे को सजा होती ही नहीं है, वो कभी ना कभी अदालत से बाइज्जत बरी हो जाते हैं। तो सौ मुकदमे अगर सरकार करती है और उसमें पाँच को ही सजा होती है और पंचानवे छूटते हैं, इसका माने
न्याय के नाम पर अन्याय है।
<coughs> इसका माने या तो पंचानवे मुकदमे झूठे या सरकार झूठी या पुलिस व्यवस्था झूठी या न्याय व्यवस्था कमज़ोर। ये इंडियन एविडेंस एक्ट ने ऐसा सत्यानाश कर रखा है हमारे देश में कि सत्य वहाँ महत्व का नहीं है, सबूत, गवाह वो महत्व का है। कई बार पुलिस ऑफिसर कहते हैं सत्य क्या है हमें मालूम है, लेकिन गवाह नहीं है, क्या करें? सबूत नहीं है, क्या करें? न सजा दिलवा सकते हैं, न सजा किसी की करवा सकते।
तो समस्या हमारे देश में ये, और न्यायाधीश को सत्य की पहचान करने के लिए बिठाया जाता है, वो न्यायाधीश भी सबूत और गवाह के आधार पर सत्य को खोजता है। आपको मालूम है, न्यायाधीश भी सबूत देखेगा, गवाह देखेगा, तब सत्य की पहचान करेगा। सत्य तो अपने आप में ही पूर्ण होता है, उसको कोई गवाह की ज़रूरत नहीं होती, उसको कोई सबूत की ज़रूरत नहीं होती। एक उदाहरण दे दूँ आपको, अंग्रेज़ी न्याय व्यवस्था का कैसा मज़ाक इस देश में चल रहा है। आपने देखा बंबई में 26 नवंबर को जिन लोगों ने गोलियाँ चलाई, आतंकवादियों ने पाकिस्तान से आकर और सैकड़ों लोगों को मार डाला, उनमें से एक बचा है। एक बचा है कि नहीं? अब उसके ऊपर नौटंकी चल रही है कि नहीं? हमारे को सत्य मालूम है कि इसने सत्तासी लोगों को मारा या पता नहीं सड़सठ लोगों को मारा। खत्म कर देना चाहिए अब तक उस मुकदमे को। दस मिनट का काम है। अब उसमें सबूत खोजे जा रहे हैं, गवाह ढूंढे जा रहे हैं, उनको पकड़कर लाया जा रहा, <coughs> उसके सामने पेश किया जा रहा है और वो मक्कार आतंकवादी मज़ाक बना रहा है, हंस रहा है, भारतीय न्याय व्यवस्था पर हंस रहा है। और दुर्भाग्य से वो न्याय व्यवस्था हमारी नहीं है, वो अंग्रेज़ों की है। तो अंग्रेज़ों की बनाई गई ये न्याय व्यवस्था, अंग्रेज़ों की बनाई गई प्रशासनिक व्यवस्था, पुलिस व्यवस्था, इसमें बहुत सुधार करने की ज़रूरत है और ये सुधार आप हम मिलकर ही कर पाएँगे। कोई राजनीतिक दल अगर इनको करना चाहता तो बासठ साल में अब तक हो गया होता। राजनीतिक दलों को कुछ पड़ी नहीं है। उनको लगता है कि पुलिस का जैसा इस्तेमाल अंग्रेज़ करते थे, वैसे ही आज राजनीतिक दल पुलिस का इस्तेमाल करते हैं। कलेक्टर का इस्तेमाल जैसे अंग्रेज़ करते थे, वैसे ही आज भी करते
मैंने मैंने एक, मैंने मैंने एक पुलिस अधिकारी को, बहुत सीनियर पुलिस अधिकारी, नाम नहीं लूँगा, उसको ये कहते जब मैंने सुना तो मुझे बहुत सीनियर ऑफिस अधिकारी पुलिस के कि राजनेता पुलिस को अपनी रखैल की तरह प्रयोग करना चाहते हैं, इसलिए कानून व्यवस्था नहीं बदलना चाहते।
नहीं बदलते, बिल्कुल ठीक।
इतने ज़्यादा घटिया बात ये, और कई सीनियर पुलिस ऑफिसर्स कहते हैं कि ये व्यवस्था हमारी बदलनी चाहिए, लेकिन हमारी कोई सुन नहीं रहा। क्यों? क्योंकि जैसे अंग्रेज़ प्रयोग करते थे पुलिस का अत्याचार करने के लिए, वैसे ये लोग कर रहे हैं। ये तो आज हमारी इस देश के करोड़ों लोग ताकत बन गए हैं, नहीं तो हमें यहाँ एक मिनट नहीं बैठने दे यहाँ पतंजलि योगपीठ में। मुझे बहुत लोगों ने कहा, बोले बाबा जी आपको भी शंकराचार्य जी की तरह उठा करके जेल में ठोक देंगे। मैंने कहा हम ताल ठोक के कहते हैं, जिसकी हिम्मत आ, है आकर के ठोक के दिखाए जेल के अंदर, फिर हम दिखाएँगे।
मेरे से बहुत लोगों ने कहा, बोले, बाबा जी, ये गवर्नमेंट आपके खिलाफ ये कर देगी, ये गवर्नमेंट वो कर देगी। मैंने कहा, मैं जो ईश्वरीय कानून व्यवस्था है और जो मानवीय कानून व्यवस्था है, उसको पूरी तरह से मानता हूँ और मैं एक भी काम गैर कानूनन नहीं करता, लेकिन कोई षड्यंत्र करके हमें जेलों के अंदर ठोकेगा, उस दिन हम बता देंगे कि कानून क्या होता है। तो इस देश में ये हिम्मत करने वाले तो कितने लोग होंगे जिनके साथ करोड़ों लोग खड़े होंगे? आज ये माना कि देश के करोड़ों लोग हमारे साथ खड़े, लेकिन एक बेचारे गरीब आम आदमी को कभी भी रात को 12 बजे जाकर के पुलिस उठा ले जाती है और उसको थाने में ठोक देती है। छह छह महीने जमानत नहीं होती है, बारह बारह सालों तक लोग जेलों में सड़ते रहते। आप कह दो और कुछ कहना है तो।
मुझे तो बस ये एक आखिरी ही बात कहनी है कि <clears throat> हिंदुस्तान में इस बात को गंभीरता से आप
क्योंकि मैं मैं बीच में इसलिए बोला कि ये बात बीच में आ रही थी, इसलिए मैंने इस बात को कहा।
आपको सिर्फ़ ये चिंतन करने के लिए एक बात मैंने कही कि भारत की पूरी न्याय व्यवस्था, दुर्भाग्य से अंग्रेज़ी न्याय व्यवस्था, भारत का तो उसमें कुछ भी नहीं है, अंग्रेज़ी न्याय व्यवस्था जो आज हमारे देश में चल रही है, इसमें कन्विक्शन रेट सिर्फ़ पाँच परसेंट है, इस बात को ध्यान रखिए। माने सौ मुकदमे अगर किए जाते हैं तो पाँच को ही सजा होती है, पंचानवे उसमें से छूट कर निकल जाते हैं, चाहे वो बलात्कार के अपराधी हों, चाहे मर्डर के अपराध। आपको मालूम है बड़े बड़े क्रिमिनल्स इस देश में चुनाव लड़ लेते हैं, मर्डर करने के बाद चुनाव लड़ लेते हैं, क्योंकि सबूत उनके पक्ष में होते हैं और गवाहों को वो फोड़ लेते हैं। तो सबूत और गवाह के आधार पर चलने वाली इस व्यवस्था की सबसे बड़ी कमज़ोरी यह है, गवाह अगर कमज़ोर है तो या तो बिकेगा या डर में टूटेगा, और सबूत तो कभी भी बदले जा सकते हैं। आपको मालूम नहीं है, फॉरेंसिक लैब की रिपोर्ट्स पूरी की पूरी बदल दी जाती है, ऐसी हमारे देश में घृणित व्यवस्था है, इसलिए न्याय मिल नहीं पाता। साढ़े तीन करोड़ मुकदमे पेंडिंग हैं, वो इसी कारण से पेंडिंग है। Indian evidence act, Indian penal code, criminal procedure code और सिविल प्रोसीजर कोड, ये सब अंग्रेज़ों के जमाने के ड्राफ्ट किए हुए हैं। उनका कहना ही ये था अंग्रेज़ों का, न्याय किसी को मिलना नहीं चाहिए, अन्याय हमेशा हरदम हर एक पर होना चाहिए, तभी ये लोग गुलाम बनेंगे। तो अन्याय करने के लिए जो व्यवस्था उन्होंने बनाई है, दुर्भाग्य से हम उसको न्याय व्यवस्था कहते हैं। और मैं विनम्रता पूर्वक कहता हूँ, न्यायाधीश कोई नहीं है इस देश में, सब कायदाधीश हैं, क्योंकि कायदे और कानून के हिसाब से फैसला करते हैं, न्याय कभी नहीं देते। मैं आपको एक उदाहरण से कहता हूँ, एक कानून है हमारे देश में, वो ये कहता है कि गाय को अगर आप डंडे से मारोगे तो आपको जेल हो जाएगी।
और उसी गाय का आप कत्ल कर दोगे और मांस बेचोगे तो सरकार की तरफ़ से करोड़ों रुपए की सब्सिडी मिलेगी।
सब्सिडी मिलेगी।
तो गाय का कत्ल करने पर करोड़ों रुपए की सब्सिडी है और उसको डंडे से पीटा तो जेल हो जाएगी। क्या न्याय व्यवस्था है इस देश अब इस कानून के आधार पर कभी कोई फैसला देगा न्यायाधीश तो गाय की हत्या करने वाले को कभी कोई सजा नहीं हो पाएगी और गाय को बेचारे डंडे से मारने वाले किसान को हमेशा जेल में ही रहना पड़ेगा। तो कानून अगर गलत है तो न्याय कहाँ मिलेगा? इसलिए हमारी आज की व्यवस्था कायदाधीशों की व्यवस्था है, न्यायाधीशों की व्यवस्था नहीं है। हमको करना है कि न्यायाधीशों की व्यवस्था लानी है, इस कायदाधीशों की व्यवस्था से देश को बाहर निकालना है। धन्यवाद, आभार।